Hello everyone guys, my name is Vineet Kankre, I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW। दोस्तों time and work session one हम देख चुके हैं और आई होप आपने सबने वो वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो सर क्या ये सेशन हमें समझ में आएगा? गाइज वैसे आज जो मैं कंसेप्ट बताने वाला हूँ वो अपने आप में थोड़ा सा हटके है सेशन वन से। डेफिनेटली आखिरी आखिरी में कुछ क्वेश्चंस जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाऊंगा उसमें थोड़ा सा सेशन वन वाला कंसेप्ट, सेशन वन वाली ट्रिक्स काम आएगी। लेकिन इनिशियली जो मैं आपको कंसेप्ट आज बताने वाला हूँ, मेजरली ये आज का सेशन जिस कंसेप्ट पर है, जिस ट्रिक्स पर है, वो अपने आप में एक हटके है, time and work की एक नई दुनिया है। तो यस गाइज, अगर सेशन वन नहीं भी देखा होगा तो सेशन टू में आपकी लिंक लग जाएगी। और हाँ, लेकिन सेशन टू होने के बाद सेशन वन जरूर देख लेना अगर जिसने नहीं देखा है तो। तो यस, सेशन वन देखने वालों बहुत बढ़िया, बने रहो। सेशन टू डायरेक्ट जो देख रहे हैं, सेशन नए नए जुड़े हैं, नए नए सब्सक्राइब किए चैनल को, तो भी टेंशन नहीं, पहले ये देख लो बाद में वो देख लेना। तो yes guys, time and work session two में आपका जोरदार स्वागत है। शुरू करते हैं गाइस। पहले तो देख लो आज हम क्या देखने वाले हैं। सबसे पहले गाइस, मैंने कहा ना आज मेजरली हम जो कंसेप्ट देखने वाले हैं वो अपने आप में हटके है जो हमने सेशन वन में देखा है उसके कंपेरिजन में। गाइस सेशन वन में हम जो क्वेश्चंस देख रहे थे, याद है आपको उसका एक फ्रेम कैसा होता था, फ्रेमवर्क? उसका फ्रेमवर्क ऐसा होता था कि A can do the work in twenty days, B can do the work in ten days, बताओ दोनों together will do the work in how many days. या pipe A can fill the cistern in ten hours, pipe B can fill the same cistern in twelve hours, how many hours will be required to fill the same cistern if both work together. मतलब वहां पे आपको जो वर्कर, जो पाइप्स दिए जा रहे थे वो इंडिविजुअल इंडिविजुअल कैपेसिटी के साथ दिए जा रहे थे। हर एक पाइप या हर एक वर्कर की, मतलब मैंने कहा ना आपसे time and work pipe system दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, कोई दोनों में ज्यादा फर्क नहीं, आपने देखा बस नाम का फर्क है। तो भाई जो वर्कर दिए जा रहे थे वो स्पेसिफिकली नाम से दिया जा रहा था आपको, है ना, worker A, worker B, Raju, Tinku, इस तरह से, और हर एक की इंडिविजुअल कैपेसिटी दी जा रही थी। लेकिन गाइज अब time and work की वो वैरायटी आप देखोगे जहां पे आपको क्वेश्चंस में वर्कर ए वर्कर बी नहीं बल्कि लॉट में वर्कर दिए जाएंगे। तो total work done when workers are working in a lot, मतलब 20 workers can do the piece of work in 10 days, 400 worker can do the piece of work in 5 days. अब यार ये 20 वर्कर जो है इसमें राजू है, टिंकू है, पिंकू है, हमें कुछ नहीं पता है ना, मतलब इंडिविजुअल कैपेसिटी हमें किसी की कुछ नहीं पता, लॉट में दिया है। तो जब अभी एक वैरायटी आपने सेशन वन में देखी थी, तो अभी भी ऑफिस बोल रहा हूँ जिसने नहीं देखा देख लेना क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी है। लेकिन सेशन टू की जो वैरायटी है वो आपको समझ जाएगी फिर भी, है ना, ये अपने आप में नहीं है। तो यहाँ पे आप कौन से मेजरली कौन से क्वेश्चंस वैरायटी करने वाले हो, जहाँ पे क्वेश्चंस, जहाँ पे वर्कर्स लॉट में काम कर रहे हैं, बीस worker, तीस worker, पचास worker can do the work in ten days.
can do the work in ten days working eight hours a day, ऐसा भी बोला जाएगा। वर्कर्स की क्वांटिटी मतलब वर्कर्स के टोटल नंबर कितने, डेज कितने, आवर्स भी दिया जाएगा, कभी कभार, कभी कभार नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे केस में उसको निपटना कैसे है, मतलब ten workers can do the work six days, then how many worker will be required if same work can be done in fifteen days. मतलब इस टाइप के क्वेश्चंस दिए जाएंगे। और यार पता है मैं आपको, अगर आप बहुत ही पहले से मेरे साथ जुड़े हो, इस फाउंडेशन बैच के साथ जुड़े हो, तो आपने वेरिएशन याद है, पार्टनरशिप एंड वेरिएशन में एक वेरिएशन कंसेप्ट किया था, उसमें भी हमने इस टाइप की वैरायटी कवर की थी और वो हमने वेरिएशन से की थी, लेकिन अब हम उसको करेंगे time and work के कंसेप्ट से। तो कम ऑन गाइस, ये एक वैरायटी हम देखने वाले हैं। Then question based on efficiency. Yes guys, यहाँ पे एक वर्कर की इफिशियंसी विद रिस्पेक्ट टू दूसरा वर्कर दी जाएगी, जैसे कि Anil is twice efficient as Vinay या Vinay is half efficient than Mohan. इस टाइप का जो इफिशियंसी का रिलेशन है, यानी वर्कर का आपको इंडिविजुअल इंडिविजुअल डेटा ना देते हुए आपको दोनों का आपस में इफिशियंसी का क्या रिलेशन है, कौन कि, किसके कितना टाइम इफिशिएंट है, इफिशिएंट है या कौन किसके कितना टाइम ज्यादा स्पीड रखता है, वो आपको दिया जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे टैकल करना है। Then question based on wages. Yes guys, जहां पे क्वेश्चन वेजेस तक आपको बोलेगा कि भाई दो लोगों ने काम किया है, उनको हमने छह सौ रुपए बोल दे दिए हैं, अब बताओ ये छह सौ रुपए आपस में कैसे बांटेंगे, और उनकी इफिशियंसी आपको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दी जाएगी। तो on the basis of efficiency आप वेजेस का बंटवारा कैसे करते हो वो आप देखने वाले हो इस वैरायटी में। एंड गाइस फिर लास्ट में थोड़ा बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चन है ना, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चन जो भी वैरायटीज आज हमने देखी उसकी। तो कम ऑन गाइस, बिना किसी देरी के वो वैरायटी शुरू करते हैं जिसके लिए सबसे ज्यादा आज हम बात करने वाले हैं, total work done when workers are working in a lot. तो गाइस मैंने आपसे कहा था कि देखो जैसे इस टाइप की वैरायटी हमने वेरिएशन में भी कवर की थी कि भाई six worker can do the work in ten days, then how many worker, अब वर्कर को मैं एम बोल रहा हूँ, मेन है ना, या आप बोल सकते हो six men can do the work in ten days, then how many men will be required if same work can be done in fifteen days, in fifteen days. इस टाइप के क्वेश्चन। अब इसको हमने वेरिएशन से किया था है ना, अब यहाँ पे हम इसको कैसे करेंगे, time and work से। वेरिएशन से पहले बता दूं, याद दिला दूं कैसे किया था भाई, इतना तो इंपॉर्टेंट है ना, इतना तो आप बिल्कुल समझ सकते हो कि वेरिएशन से अगर करना है तो पहले तो ये जानना होगा कि जो दो फैक्टर दिए हैं मेन और डेज, यानी वर्कर्स एंड डेज, उनमें कौन सा रिलेशन है, डायरेक्ट रिलेशन है या इनवर्स रिलेशन है। तो गाइज डेफिनेटली आपको मालूम है कि ये इनवर्स रिलेशन है, है ना, क्योंकि जितने ज्यादा मेन होंगे उतने कम डेज लगेंगे, जितने कम मेन होंगे, सिंपल सी बात, कॉमन सेंस, जितने कम मेन होंगे उनको सेम काम करने में ज्यादा दिन लगेगा, अगर ज्यादा मेन है तो वही काम फटाफट फटाफट कम दिन में कर लेंगे। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और आपको मालूम है कि जब भी दो फैक्टर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है तो इनका रिलेशन क्या बनता है, जैसे M one upon M two is equal to D two upon D one, याद है ना।
D two upon D one. मतलब ये फॉर्मूला जो time and work का बना है वो कहाँ से बना है, मैं आपको अब ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये वेरिएशन से ही बना है, यानी इसकी बुनियाद, इस फॉर्मूला का फाउंडेशन ये वेरिएशन ही है, है ना। तो हम ऐसा करते थे, जब भी डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है तो हम क्या बोलते हैं वन वन टू टू, लेकिन जब इनवर्स होता है तो one two two one, M one upon M two is equal to D two upon D one, क्योंकि ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो गाइज यही अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँ तो ये बन जाएगा फॉर्मूला। क्या है ये, M one into D one is equal to M two into D two. समझ रहे हो, प्रपोर्शन है, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ये बन गया formula. M one into D one मतलब क्या है पता है, टोटल वर्क डन कहलाता है। इसी को हम बोलते हैं टोटल वर्क डन। जितने मेन है, जितना दिन ले रहे हैं, दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, उसको हम time and work के लैंग्वेज में बोलते हैं टोटल वर्क डन। हम मन ही मन मान लेते हैं कि एक मैन को एक दिन में एक यूनिट बना सकता है, एक मैन एक दिन में एक यूनिट बना सकता है, तो सिक्स मैन टेन डेज में कितना यूनिट बना लेंगे, तो जितने मैन है इंटू जितना डेज है, यानी सिक्स इंटू टेन कितना हुआ सिक्सटी, ये हुआ टोटल वर्क डन। यानी सिक्सटी यूनिट बनाने का काम करना है, और यही काम अगर पंद्रह दिन में करना है तो कितने मैन लगेंगे, तो बस guys M one into D one यानी सिक्स इंटू टेन, ये तो मैंने आपको बताया, और एम टू हमें निकालना है into D two, D two कितना है फिफ्टीन, तो यार ये कितना हो गया सिक्सटी, और सिक्सटी को ये फिफ्टीन डिवाइड कर लेगा, यानी आंसर कितना आया फोर, फोर। तो ये जो फॉर्मूला बना है, अब मैं, आप बोलोगे सर आप ये इतना कैसे क्यों बता रहे हो, तो यार पता है मैंने जब वेरिएशन बताया था ना ये फॉर्मूला, तो किसी एक ने कमेंट की थी, किसी एक स्टूडेंट ने कि सर इसको तो हम M one into D one is equal to M two into D two से भी तो कर सकते थे। भाई वही है वो, वो जो बोल रहे हो आप वो सेम फॉर्मूला है, बहुत बढ़िया, आप अच्छा पढ़ रहे हो, लेकिन वो फॉर्मूला वेरिएशन से ही निकला, यानी इसी को और क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया वो फॉर्मूला बन गया। और ये M one into D one को ही हम बोलते हैं total work done, M two into D two को ही बोलते हैं total work done. Don't worry guys, मैं पूरी बात को समराइज करने वाला हूँ, है ना। तो पहले तो मैं इसको बस वेरिएशन से रिलेट करके दिखाया आपको, अब मैं इसको पूरा समराइज करूंगा। तो गाइस जब जब आपको टोटल वर्क डन निकालना होगा और आपको लॉट में वर्कर दिए जाएंगे, हमारी मेन वैरायटी क्या है, जब आपको वर्कर्स लॉट में दिए हैं, तो जब जब आपको टोटल वर्क डन निकालना है, वर्कर्स आपको लॉट में दिए हैं, तो आपको बस देखना है कितने मेन कितना डेज, कभी कभार आवर्स टाइम भी दिया होता है, है ना, तो कितना टाइम और तीनों को मल्टीप्लाई कर लो। जब दो दिया है तो दो को मल्टीप्लाई कर लो, दैट्स इट, दैट्स इट. ये बनता है फर्स्ट सिचुएशन का टोटल वर्क डन। उसी तरह सेकंड सिचुएशन का टोटल वर्क डन, जितने मेन इंटू जितना डेज इंटू जितना टाइम, और फिर दोनों को इक्वेट करो, क्योंकि बात तो सेम वर्क डन की हो रही है, तो दोनों को इक्वेट करो, फिर जो भी तीनों इन सब सिचुएशन में अननोन है वो ऑटोमेटिक निकल जाएगा। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल मैं अभी आपके सामने आपको फिर से बता रहा हूँ। तो गाइज याद रहे, अब तक याद है आपको सेशन वन में आपने टोटल वर्क डन दो अप्रोच से देखा था, एक स्टैंडर्ड अप्रोच एक रैंडम अप्रोच, लेकिन यहाँ पे टोटल वर्क डन हमेशा क्या रहेगा, जितने मेन दिए हैं इनटू जितने डेज दिए हैं इनटू जितना टाइम दिया है।
इन तीनों में कभी कभार डेज ना दिया हो, सिर्फ मैन और टाइम दिया हो तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, जैसे यहाँ पे टोटल वर्क डन का फॉर्मूला मैन और डेज दिया इसलिए एम इंटू डी है ना। कभी कभार सिर्फ मैन और टाइम दिया जाएगा, कभी कभार मैन डेज टाइम तीनों दिया जाएगा, कभी कभार मैन के जगह वीमेन दिया जाएगा, समझ रहे हो। तो बस जो दिया है उसको मल्टीप्लाई कर लो, सौ बात की एक बात। और आप जब एग्जाम्पल देखोगे आपको खुद ब खुद समझ जाएगा गाइस। तो यार बहुत सिंपल है, तो सिंपल सी बात है, छह मैन दस दिन में हमने, मैंने कहा ना हमने मन ही मन क्या मान लेना है कि एक मैन एक दिन में एक यूनिट बनाता है, तो छह मैन दस दिन में कितने यूनिट बनाएंगे, सिक्स मैन टेन डेज में सिक्स इंटू टेन सिक्सटी यूनिट। तो सिक्सटी यूनिट का वर्क डन हमें करना है, तो फिफ्टीन डेज में कितने मैन लगेंगे, फिफ्टीन डेज में कितने मैन लगेंगे, क्योंकि वही काम ये करने वाले हैं। तो ये हुआ सिक्सटी, यहाँ पे हमें फिफ्टीन पता है, ये अननोन है, निकल गया, फोर इज द आंसर। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल आप आगे कर सकते हो गाइस। मान लो आपको ऐसा दे दिया है कि मान लो six man working four days working eight hours a day can do the work, तो ten man working how many days working four hours, four hours a day can do the same work, same work. और गाइज इस बार आपको क्या दे दिया है, मैन डेज और आवर्स, तो ये फर्स्ट सिचुएशन तो M one D one H one, ये सेकंड सिचुएशन इसलिए M two D two H two. और आपको पता है ना हमने कहा है जो भी दिया सबको मल्टीप्लाई कर लो, तो मेन और डेज दिया था पिछले सिचुएशन में हमने मेन इंटू डेज कर लिया, अब मेन डेज आवर्स दिया तीनों को मल्टीप्लाई कर लो, तो फर्स्ट सिचुएशन का वर्क डन क्या बना, man into days into hours. Second situation का क्या बना, टेन इंटू डी टू, क्योंकि ये हमें निकालना है, इंटू फोर, खत्म, फोर फोर कटा, सो एट इंटू सिक्स फोर्टी एट, और ये टेन जो मल्टीप्लाई कर रहा है यहाँ डिवाइड कर लेगा, यानी आंसर कितना आएगा इस four point eight, four point eight days, मतलब पूरे चार दिन नहीं पांच दिन नहीं, चार और पांच के बीच में फोर पॉइंट एट डेज, यानी चार दिन पूरा और पांचवें दिन का अस्सी परसेंट। समझ रहे हो गाइस, सिंपल। तो यार सिंपल है, मतलब यही है, अगर क-, मान लो कभी डेज नहीं दिया होता तो आपका फॉर्मूला क्या बन जाता था, मेन इंटू आवर्स। यही अगर मान लो five women can do the work working twenty days, so how many days will be required if total number of womens are ten. खत्म। पांच वीमेन बीस दिन में करती है तो वही अगर दस वीमेन कितना दिन में करेगी, भाई मन ही मन हो जाएगा, मन ही मन, ठीक है। अगर कैलकुलेशन से करना ही है तो ये अब यहाँ पे टोटल वर्क डन क्या बन जाएगा, फॉर्मूला बदलते रहेगा जो गिवन डेटा उसके हिसाब से। तो यहाँ पे क्या बन गया, वीमेन इनटू डेज, यहाँ पे क्या बन गया, वीमेन इनटू डेज। तो भाई दस ने इधर डिवाइड कर दिया, ten is the answer, ten is the answer.
क्लियर गाइस? तो बस इतना हलवा कंसेप्ट है और मैं सीरियसली बोल रहा हूं कि अगर पिछला सेशन देखा होगा तो उसके कंपैरिजन में भी इजी कंसेप्ट है ये, है ना। वो वैरायटी और ये वैरायटी जहाँ पे वर्कर इंडिविजुअली नाम के साथ दिए होते थे, उनकी इंडिविजुअल कैपेसिटी दी होती थी और वो आप जो करते थे रैंडम या स्टैंडर्ड अप्रोच से। और ये वैरायटी गाइस जहाँ पे लॉट में वर्कर दिए जिसका फिक्स है, दो सिचुएशन दिए, दोनों को इक्वेट करो क्योंकि काम तो दोनों सेम ही कर रहे हैं, सिर्फ कहीं तो मैन अलग है, कहीं तो डेज अलग है, कहीं तो आवर्स अलग है, बस इक्वेट करो, अल्टीमेटली आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम ये अजम्पशन से जाते हैं कि एक वुमन एक दिन में एक यूनिट बनाती है, तो फाइव वुमेन ट्वेंटी डेज में कितना, हंड्रेड। तो वही हंड्रेड यूनिट अगर हमें दस वीमेन से बनवाना है तो कितने डेज लगेंगे, खत्म। तो भाई साहब बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चंस को और फटाफट पेलते हैं, खत्म करते हैं। ठीक है, तो जितना इंट्रोडक्शन दिया जरूरी नहीं था, लेकिन फाउंडेशन बैच है तो यार अगर किसी को इतना सा भी डर बचा होगा वो भी अब भग जाएगा क्योंकि कुछ है नहीं इसमें। तो six man can do the work in twelve days. देखो फर्स्ट सिचुएशन आ गई, सिक्स मैन, ये गिवन डेटा लिखने की भी जरूरत नहीं है, ये तो आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए स्टार्टिंग में लिख रहा हूँ। Can do the work in twelve days, then how many men are needed to do the same work in eighteen days. तो सेम काम अगर एटीन डेज में करना है तो कितने मैन लगेंगे, ये दे दिया आपको सेकंड सिचुएशन। तो ये वर्क डन क्या बन जाएगा, सिक्स इंटू ट्वेल्व, ये वर्क डन क्या बन जाएगा, एक्स इंटू एटीन। तो गाइज ये हो गया सेवेंटी टू एटीन एक्स और एटीन ने इधर डिवाइड कर दिया four, eighteen four jar seventy two, four is the answer. Money मन, और ये इतना भी करने की जरूरत नहीं थी, ये भी करने की जरूरत नहीं थी। वैसे जिसका कैलकुलेशन स्ट्रांग है उसने मनी मन आंसर निकाल दिया होगा। Come on guys, now thirty man working five hours a day can do the work in sixteen days. तो फर्स्ट सिचुएशन में क्या हुआ, thirty man working five hours a day और कितने दिन, सिक्सटीन डेज में काम खत्म करते हैं। यानी एक मैन एक दिन में एक घंटे में, एक मैन एक दिन के एक घंटे में कितना यूनिट बनाता है, एक यूनिट। तो तीस मैन पांच घंटे पर डे के हिसाब से सिक्सटीन डेज में इतने यूनिट बना लेंगे। और यही unit in how many days, days हमें निकालना है, विल ट्वेंटी मैन, यही यूनिट अगर बीस man working six hours a day करते रहे कितने दिन में बन जाएगा। तो ये फर्स्ट सिचुएशन इनके मेन आवर्स और डेज को इक्वेट किया हमने सेकंड सिचुएशन के मेन डेज और आवर्स से, और जो अननोन है वो निकाल लो। फिनिश गाइस। तो ये देखो जीरो जीरो कटा, नाउ ये कितना हुआ, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन बराबर, नाउ टू फोर्टी हो गया ये, three into five fifteen, fifteen into sixteen two forty and six into two, क्योंकि जीरो जीरो तो कट गया, six into two twelve D two. तो भाई ट्वेल्व ने इधर डिवाइड कर लेना, ट्वेल्व टू ज़ार twenty four, zero as it is, तो ट्वेंटी इज द आंसर गाइस।
Twenty is the answer. फटाफट खत्म करो। ये चीज़ हमने वेरिएशन में देखी थी। हाँ, लेकिन वेरिएशन में हमने एक लिमिटेड लेवल तक देखा था। अब यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें कंडीशन बदलेगी, अब फोकस करना। तो गाइस देखो फर्स्ट क्या है अब यहाँ पे, एक्स नंबर ऑफ मेन। तो यहाँ फर्स्ट सिचुएशन है नंबर ऑफ मेन है X, can finish the piece of work in thirty days. कितने इनमें काम तमाम कर रहे हैं, तीस दिन में। If there were six men more, अगर छह लोग और हैं, पहले कितने थे एक्स, तो छह लोग ज्यादा, उसके मोर वर्ड पे फोकस करो गाइस, ये दिल मांगे मोर। कभी कभार स्टूडेंट क्या कर लेते हैं, if there were six men, बस इतना पढ़ ले, मोर पढ़ा ही नहीं, तो यहाँ पे वो सिक्स लिख लेते हैं, यहाँ पे वो एम टू क्या ले लेते हैं सिक्स, बट उसने क्लियरली बोला है if there were six men more, मतलब एक्स तो थे, अब छह लोग और बढ़ गए, यानी new number of men six नहीं हुए, न्यू नंबर ऑफ मेन हुए एक्स प्लस सिक्स। छोटी छोटी गलतियों से बचो। The work could be finish in ten days less, तो जैसे मोर पे फोकस जरूरी था उसी तरह लेस पे फोकस भी जरूरी है। तो छह लोग अगर बढ़ गए, डेफिनेटली अगर मैन पावर बढ़ी है तो डेज कम लगेंगे ना। अभी हमने बोला इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो कितने कम दिन लग रहे हैं, दस दिन कम लग रहे हैं, यानी न्यू नंबर ऑफ डेज कितना, जितने यहाँ लग रहे थे उससे दस दिन कम, यानी थर्टी माइनस टेन बच्चा भी बता देगा ट्वेंटी। भाई खत्म, दो सिचुएशन दे दी, एक्स मैन थर्टी डेज में करते, छह लोग और बढ़ गए, एक्स प्लस सिक्स मैन कितने दिन में, दस दिन कम, यानी ट्वेंटी डेज में। ये दस दिन कम, यहाँ पे भी फोकस जरूरी था, नहीं तो स्टूडेंट हड़बड़ी में यहाँ टेन ले लेते हैं, हालांकि टेन माइनस करना था। कम ऑन गाइस, तो ये टोटल वर्क डन क्या हुआ, मेन इन टू डेज। यहाँ टोटल वर्क डन क्या हुआ, मेन इन टू डेज। लेकिन ये ब्रैकेट मल्टीप्लीकेशन है तो सबसे पहले जीरो जीरो कटा है ना, या फिर आपको अगर ट्वेंटी यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है तो इधर डिवाइड कर लेगा ना, तो ये जीरो जीरो कटना ही है, है ना। अगर आपको नहीं काटना है मत काटो, डायरेक्ट ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करो, जैसे आपको सही लग रहा है, जैसे जिसकी सोच। तो भाई ट्वेंटी से पूरे ब्रैकेट में भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, या फिर जीरो जीरो काट के टू से भी कर सकते हो। तो twenty x plus one twenty खत्म। अब ट्वेंटी एक्स इधर जाके माइनस हो गया टेन एक्स, और इधर कितना बचा वन ट्वेंटी, ये जीरो जीरो, अब वहां नहीं जीरो काटा तो यहाँ काट दो, x is equal to what twelve. तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, what is original number of men, twelve is the answer. Original number of men यानी कि फर्स्ट सिचुएशन, और वो था एक्स, क्वेश्चन नहीं दिया था, जो आंसर आया ट्वेल्व। चमका क्या है ना, बहुत इजी भाई, बने रहो। In a company X Y Z limited a certain number of engineers can develop a design in forty days. तो देखो भाई first situation, certain number of engineer, पिछली बार तो भी क्वेश्चन ने अपनी तरफ से एक एहसान कर दिया था कि एक्स दे दिया था, इस बार नहीं दिया तो हम एज्यूम कर लेंगे। सर्टन नंबर ऑफ इंजीनियर मैं एज्यूम कर लेता हूं एक्स, मतलब वो नंबर ऑफ इंजीनियर जिसको मैं एम वन मेन बोल देता हूं वो है X, and develop the design in forty days. क्या बात है, क्या बात है। If there were five men more, five more engineer, अब आपको तो समझ ही गया, अब ये बताने की जरूरत नहीं है, ये मोर लेस इस वर्ड को आप पकड़ लोगे। तो यस फाइव मोर इंजीनियर, तो पहले एक्स थे अब एक्स प्लस फाइव हो गए। सो सिंपल सी बात है, वापस डेज कम लगेंगे। So it could be finish in ten days less, फिर से टेन डेज लेस, तो जो यहाँ लग रहे थे उससे दस दिन कम यानी थर्टी डेज, फिर से ये फोर्टी एक्स कर डालना। अब थर्टी इस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेगा तो thirty x plus one fifty, again इधर माइनस हुआ, ten x is one fifty, zero zero कटा, एक्स इज इक्वल टू फिफ्टीन। तो आपको बोला है how many engineers were there in the beginning, यानी fifteen is the answer guys, fifteen is the answer. बहुत इजी, बहुत इजी, कम ऑन गाइस, बहुत easy. Now a group of laborers promised to do the work in 12 days. Again a group of laborers, group of laborers, तो यानी हम फिर से क्या मान लें कि वो है X, promise to do the work in 12 days. ये सब डेटा है, लिखने की जरूरत नहीं, मन ही मन याद रखो, ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख रहे हैं। But five of them do not turn up. Guys अब तक क्वेश्चन में क्या हो रहा था, हम पाँच इंजीनियर ज्यादा, छह इंजीनियर, छह वर्कर ज्यादा कर रहे थे, यानी मेन मतलब हमारे जो मेन है या वर्कर्स हैं वो बढ़ा रहे थे। डेफिनेटली मैन पावर बढ़ रही थी तो डेज कम हो रहे थे। इस बार उल्टा हो रहा है। बस इस बार क्या हो रहा है, जितने भी लेबर थे, एक हमने मान लिया वो बारह दिन में काम करने का प्रॉमिस किए थे, लेकिन पाँच, five of them do not turn up, वो आए नहीं। मतलब आए कितने, आए एक्स माइनस फाइव। काम तो हमें इनसे करवाना है ना, तो वो कितने, जितने हमने सोचे थे उससे पांच आए नहीं, यानी एक्स माइनस फाइव आए। और डेफिनेटली इस बार मैन पावर कम हुई है तो डेज जो रिक्वायर्ड है वो बढ़ जाएंगे। तो जो काम बारह दिन में होना था गाइज, देखो रेस्ट ऑफ द ग्रुप, यानी कि रेस्ट ऑफ द ग्रुप कौन, एक्स माइनस फाइव, ये लोगों का group do the work in eighteen days. देखो डेज बढ़ गया। वो ऐसा भी बोल सकता था कि and do the work in six days more, है ना, बारह थे, छह दिन ज्यादा यानी एटीन, बट उसने डायरेक्टली दे दिया, एहसान तरस, है ना, उसने दे दिया आपको कि भाई जा तू भी क्या याद रखेगा। एक्स मैन थे बारह दिन में कर रहे थे, अब पांच लोग कम हो गए तो नए नंबर ऑफ ग्रुप कितना हो गया, एक्स माइनस फाइव, है ना, कम हो गया, तो अब डेज बढ़ेगा। और वो भी डायरेक्ट दे दिया कि ये जो है एक्स माइनस फाइव ये अठारह दिन में काम कर रहे हैं, so find original number of men. So guys again देखो ये twelve x men in two days, अब एटीन पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेगा, eighteen x minus eighteen five ninety, अब माइनस नाइनटी इधर आ गया, प्लस हो गया, और ट्वेल्व एक्स उधर जाके माइनस हो गया। तो गाइज एटीन माइनस ट्वेल्व सिक्स, सिक्स ने इधर डिवाइड किया, fifteen is the answer. Original number of men जो कि एक्स था वो आया फिफ्टीन। हम्म, कैसा लगा? हाँ भाई ये मस्त क्वेश्चन है, इसको अच्छी से करो, ये लाजवाब क्वेश्चन है गाइस। देखो fifteen men could finish a piece of work in two hundred and ten days, समझ गया होगा आपको। फर्स्ट सिचुएशन तो बहुत बढ़िया दे दी है, uh, टू हंड्रेड एंड टेन डेज।
और कितने? फिफ्टीन, फिफ्टीन मेन। तो चलो भाई, नंबर ऑफ मेन कितने दिए थे? Fifteen can do the piece of work in two hundred and ten days. ये आप देखते ही बता सकते हो फिफ्टीन। ये पता है, ये क्वेश्चन मैं आपको दो तरीके से करूंगा। मैं एक तो जो आप अभी तक सीख रहे हो है ना, उसका कंसेप्ट उससे भी बताऊंगा, और ये क्वेश्चन अपने आप में एक ट्रिक से भी सॉल्व हो सकता है, just because of given data. हाँ, ये ट्रिक जो है ये सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए एप्लीकेबल है, अब तक के क्वेश्चन के लिए या आने वाले क्वेश्चन के लिए एप्लीकेबल होगी या नहीं वो हम कंफर्म नहीं बोल सकते। ये ट्रिक जो है वो इसलिए एप्लीकेबल है क्योंकि डेटा जो है दिया हुआ वो उसके फेवर में है, उस ट्रिक के फेवर में है। तो यस, जो मेन ट्रिक होती है जो हर क्वेश्चन पे अप्लाई होती है वो तो आपको मैं स्टार्टिंग में बोल चुका होता, लेकिन अगर क्वेश्चन में बता रहा हूँ तो वो सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए एप्लीकेबल है। तो पहले तो अपना नॉर्मल मेथड देख लो, फिर टोटल वर्क डन कितना होगा इस फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन, टू ज़ार थर्टी, थ्री वन फाइव जीरो है ना, थ्री वन फाइव जीरो इन दोनों का multiplication. Now but at the end of hundred days देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। सेकंड सिचुएशन में देखो सेम यहाँ पर भी फिर से याद दिला दूं, फिफ्टीन मेन ने प्रॉमिस किया था कि हम दो सौ दस दिन में काम को अंजाम दे देंगे, खत्म कर लेंगे। बट होता क्या है, at the end of hundred days fifteen additional men are employed. पंद्रह लोगों ने दस दिन में बोला था करने, सौ दिन तक करते भी रहे, सौ दिन तक करते रहे मतलब सेकंड सिचुएशन में गाइज एक चीज तो यह आ जाएगी कि फिफ्टीन इंसान जो है वो सौ दिन तक काम करते रहे, फिफ्टीन इंटू हंड्रेड, यहाँ तक तो कोई दो राय नहीं है। ये हुआ फर्स्ट सिचुएशन का वर्क डन। अब सेकंड सिचुएशन का वर्क डन देखो क्या होगा। पहले तो फिफ्टीन लोगों ने सौ दिन तक काम किया, उसके बाद फिफ्टीन एडिशनल एम्प्लॉय को हमने हायर किया, फिफ्टीन एडिशनल मेन आर एम्प्लॉयड। हो सकता है कि भाई जिसने भी कॉन्ट्रैक्ट लिया था उसने सोचा कहा दो सौ दस दिन तक खींचू यार, फटाफट और मैन पावर हायर करता हूँ और खत्म करता हूँ इस प्रोजेक्ट को। तो उसने क्या किया, सौ दिन तक तो चलने दिया जैसे बोला था, फिफ्टीन मैन सौ दिन तक करते रहे, ये बन गया। अब क्या हुआ, फिफ्टीन एडिशनल एम्प्लॉय आया, यानी मैन पावर कितनी हो गई गाइस, मैन पावर हो गई पहले के पंद्रह और अभी के एडिशनल फिफ्टीन यानी थर्टी, यानी ये भी एक टोटल वर्क डन प्लस टुकड़ों में काम हो रहा है। पहले पंद्रह दिन का, सॉरी पहले सौ दिन का हम अलग लिख रहे हैं, पहले सौ दिन का अलग क्योंकि तब पंद्रह एम्प्लॉय थे, अब कितने हुए वो फिफ्टीन और अभी के फिफ्टीन, थर्टी एम्प्लॉय, यानी मेन इंटू मेन, दिमाग में फॉर्मूला क्या रखना है, men into days, men into days, क्योंकि इस क्वेश्चन में सिर्फ मेन और डेज दिया है, बाकी आवर्स वगैरह कुछ नहीं। तो पहले तो मेन इंटू डेज ये बना आपका total work done first situation के हिसाब से। लेकिन सेकंड सिचुएशन जो एक्चुअल काम शुरू हुआ तो पंद्रह लोगों ने सौ दिन तक किया, बहुत बढ़िया। फिर पंद्रह और आए, यानी पहले के पंद्रह अभी के पंद्रह, थर्टी लोगों ने कितने दिन तक काम किया, वही तो पूछा है, in how many more days they will do the work. तो बताओ अगर फिफ्टीन एडिशनल एम्प्लॉय आए हैं तो कितने मोर डेज और कितने दिनों में काम तमाम होगा, तो हम वो मान लेते हैं एक्स।
तो गाइस फर्स्ट सिचुएशन का मेन इनटू डेज ये हुआ, तो ये बना आपका total work done is equal to, हम हमेशा क्या करते हैं, फर्स्ट का total work done is equal to second का, लेकिन सेकंड का जो टोटल वर्क डन है वो दो टुकड़ों का एडिशन है। समझ में आया कैसे? तो पहले 100 दिन का 15 लोगों ने किया, ये हुआ मेन इनटू डेज, देखो फॉर्मूला वही है, फिर प्लस, ये तो 100 दिन का ही हुआ ना, पूरा काम थोड़ी हुआ, पूरा काम करना है इसलिए प्लस। अब 15 और 15 30 लोग हो गए और कितने दिन तक काम चलेगा वही पूछा है हमने, मान लिया एक्स, खत्म, सॉल्व कर लो। ये तो 3150 आपको मालूम है, ये 1500 हो गया मल्टीप्लीकेशन, ये 30x, ये 1500 इधर जाके क्या हो गया 1650 माइनस हो गया ना, 3150 माइनस 1500, इधर कितना बचा 30x, 0 0 कटा, 3 इधर डिवाइड कर लेगा, 55 इज द आंसर, 165 अपॉन 3 55। यानी भाई अगर 100 दिन तक 15 लोग करते रहे और उसके बाद 15 एडिशनल एम्प्लॉय अगर हायर किया आपने, तो ये काम कितने दिन तक और चलेगा, how many more days, 55 more days. मतलब अब वो 210 दिन तक नहीं खींचेगा, पहले के 100 दिन और उसके बाद बस 55 दिन में काम खत्म, क्योंकि मैन पावर बढ़ गई तो डेज कम लग गए। अब यार ये क्वेश्चन तो आपको समझ गया होगा, एक बार वापस देख लो, मैं फिर इसको इतनी शानदार ट्रिक से बताऊंगा ना जिसके लिए पेन और पेपर की भी जरूरत नहीं, बट अगेन डेटा फेवर में इसलिए। तो पहले तो क्वेश्चन ने बोला था इतने में इतने दिन में, ठीक है काम खत्म हो गया, 3150 ये हुआ टोटल वर्क डन। अब ये टोटल वर्क डन कैसे हो रहा है, पहले 15 लोग 100 दिन तक मेन इनटू डेज प्लस और 15, यानी पहले के 15 अभी के 15, 30 डेज एक्स डेज तक, ये भी मेन इनटू डेज, दोनों को ऐड किया, ये बना सेकंड सिचुएशन का टोटल वर्क डन, सॉल्व किया, आंसर आ गया। गाइस अब समझो ट्रिक, मुझे बताओ इन 15 लोगों ने क्या बोला था, 210 दिन में हम काम खत्म करेंगे और 100 दिन तक करते भी रहे, मतलब 210 डेज में से 100 डेज में तो कोई दिक्कत ही नहीं आई ना, 100 डेज तो प्रॉपर काम चला। अब कितना काम और बचा था, 110 दिन का काम और बचा था। कितना काम बचा था, 110 डेज का। तो भाई जब 110 डेज का काम बचा था तभी उन्होंने क्या किया, 100 दिन तक तो हो गया था, बस इतना दिन बचा था, उन्होंने 15 एडिशनल एम्प्लॉय हायर किए। अब आप 15 एडिशनल मत समझो, आप देखो उन्होंने मैन पावर डबल की, क्योंकि पहले कितने थे 15, अभी और 15। इसलिए मैंने कहा डेटा फेवर में अगर यहाँ 15 होते और यहाँ 20 एडिशनल होते तो फिर जो अभी आपने इसके पहले किया ना इक्वेशन अप्रोच वो परफेक्ट था, 8 होते वो परफेक्ट था जो हमने किया। लेकिन यहाँ पे इसलिए यार ये चीज बेस्ट हो रही है क्योंकि यहाँ प्रपोर्शन में आ रहा है, 15 थे 15 हो, यानी एग्जैक्ट डबल हुआ ना मैन पावर। तो मैन पावर अगर डबल हो रही है, फिर से याद दिला दूं वेरिएशन, अगर मैन पावर बढ़ रही है तो नंबर ऑफ डेज कम हो जाएंगे ना, और सेम प्रपोर्शन में मैन पावर अगर डबल हुई है तो डेज क्या हो जाएंगे, मैन पावर अगर डबल हुई है तो डेज हो जाएंगे हाफ। तो जितने दिन करना था अब उससे हाफ ही डेज लगेंगे, 55। देखो एक झटके में आंसर।
एक झटके में आंसर। तो गाइज आपको चारों ओर चौकन्ना रहना पड़ेगा, कभी कभार डेटा हिंट दे जाता है, कभी कभार ऑप्शन हिंट दे जाता है, ठीक है। तो ये सब चीजें समझो। <clears throat> अभी आपने एक वीडियो देखा होगा स्निक पिक का, उसमें मैंने बताया है कि कैसे ऑप्शन को आप स्मार्टली यूज कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज देख लो, फिर से एक बार ट्रिक समझ आ रहा हूँ कि 15 लोगों ने 210 दिन का बोला था, 210 दिन में तो भाई साहब 2 दिन तो खत्म हो गए, यानी अभी भी 110 दिन काम करना बचा था। 110 दिन काम करना जैसे बचा था, उन्होंने 15 एडिशनल एम्प्लॉय हायर किए। और 15 एडिशनल नहीं, हम क्या बोलेंगे, 15 थे 15 आ गए और यानी मैन पावर डबल हो गई। और अगर मैन पावर डबल हुई है तो डेज हाफ हो जाएंगे। मैन पावर 3 टाइम्स हुई होती तो डेज 1/3 हो जाते, मैन पावर 4 टाइम्स हुई होती तो डेज 1/4 हो जाते। जिस प्रपोर्शन में मैन पावर, पावर बढ़ रही है उसी प्रपोर्शन में डेज कम हो जाएंगे ना, क्योंकि man are inversely proportional to days required. जितने मैन ज़्यादा उतने डेज कम लगेंगे, समझ रहे हो। तो यार यहाँ पे तो मैन पावर डबल हुई, 15 का 15 बढ़ गया, यानी डेज हाफ हो जाएंगे 55। तो ये दिन तो हो गए थे, अभी इतना दिन बचा था, लेकिन वो हाफ होकर 55 में खेल खत्म। चमका गाइस। चलो बहुत बढ़िया, आगे देखो ये क्वेश्चन भी मजेदार है। अभी इस क्वेश्चन में ट्रिक नहीं अप्लाई होगी क्योंकि डेटा फेवर में नहीं है, तो उस क्वेश्चन में यही अप्रोच जो हमने पिछला क्वेश्चन स्टैंडर्ड अप्रोच से, सिस्टमेटिक अप्रोच से किया था, बस वही अप्रोच ले लो यहाँ पे। सिर्फ पिछले क्वेश्चन में 15 एडिशनल एम्प्लॉय हायर हुए थे, यानी एम्प्लॉय एडिशनल हायर हुए थे, यहाँ पे जो थे उसी में से छोड़ के भाग गए, यानी यहाँ पे एम्प्लॉय कम हो रहे हैं। तो सुनो guys, 20 worker can finish a piece of work in 60 days, यानी फर्स्ट सिचुएशन तो क्लियर है, 20 worker can finish the piece of work in, मतलब मेन कितने आ गए 20, और 30 दिन में काम खत्म करेंगे, यानी 600, ये बना total work done first situation का। इतना काम हमें करवाना था, लेकिन जो 20 वर्कर थे ना guys, after how many days should 5 worker leave the job, जो 20 वर्कर्स थे उनमें से 5 निकले दगाबाज रे। हाँ तो यार ये 5 जो है ना, ये दगाबाज निकले, ये बीच में से काम छोड़ के चले गए। और क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि बताओ after how many days should 5 worker leave the job. तो मैं मान लेता हूं कि ये 5 वर्कर एक्स डेज तक काम किए, उसके बाद चले गए। कितने डेज? X days. बट अभी भी कितने बचे भाई, ये 5 दगाबाज है, सब थोड़ी दगाबाज है ना, तो अभी भी कितने बचे हैं, 15 वर्कर्स बचे हैं। तो क्वेश्चन सिंपल है भाई, अगर 5 वर्कर, 20 लोगों ने बोला था कि हम 30 दिन में काम खत्म कर देंगे, है ना, ये प्रॉमिस था उनका, काम शुरू हुआ, उसमें कुछ दिन तक चलता रहा, पाँच डे, एक डेज के बाद 5 वर्कर चले गए। अब सिंपल है, अगर मैन पावर चला गया तो डेज रिक्वायर बढ़ जाएगा ना, मैन पावर कम हुआ है तो, तो इसलिए जो 30 दिन का काम था गाइस वो देखो कितना चला। तो after how many days 5 worker leave the job so that the work is completed in 35 days. तो ये काम कब तक चला, 35 डेज तक। तो गाइस इसका मतलब ये जो 15 वर्कर है इन्होंने पूरा 35 डेज काम किया कि नहीं किया?
तो मतलब यहाँ पे भी वर्क डन क्या हो रहा है, सेम पिछली क्वेश्चन की तरह सेकंड सिचुएशन में टुकड़ों में, पाँच वर्कर का अलग से, जैसे कि वहाँ फिफ्टीन वर्कर का सौ दिन और बचे हुए थर्टी वर्कर का एक्स डेज। यहाँ पे पाँच वर्कर कब गए मालूम नहीं, हमने मान लिया एक्स डेज, तो इनका वर्क डन क्या हो जाएगा, इन पाँच का टोटल देखो बीस का हिसाब बन गया कि नहीं, बीस में से पाँच वर्कर ने काम किया X days, men into days, plus बचे कितने फिफ्टीन वर्कर, फिफ्टीन वर्कर ने काम किया पूरे थर्टी फाइव डेज। हालाँकि अगर ये वर्कर जॉब छोड़ के नहीं जाते तो बीस वर्कर तीस दिन में करने वाले थे ना, प्रॉमिस था बराबर। लेकिन पाँच वर्कर जो चले गए उस वजह से ये थर्टी का कितना हो गया, थर्टी फाइव डेज। लेकिन ये थर्टी फाइव डेज तक कौन डटे रहे, ये पंद्रह वर्कर। तो men into days fifteen into thirty five and again men into days, ये पाँच वर्कर फॉर एक्स डेज। ये पंद्रह worker throughout the duration thirty five days और ये पाँच वर्कर सिर्फ थोड़ा सा ड्यूरेशन। सॉल्व कर लो guys, five into x five x, ये हो गया फाइव ट्वेंटी फाइव, दोनों का मल्टीप्लीकेशन, ये इधर आके माइनस हो गया, और फाइव जब सेवेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करेगा, सॉरी डिवाइड करेगा तो आंसर आएगा फिफ्टीन। और यही पूछा था कितने दिन के बाद ये पाँच वर्कर लीव कर दिए जो आपको छोड़कर चले गए, जो हमने माना था एक्स डेज, और वो आंसर आ गया फिफ्टीन गाइस। वो आंसर क्या आया, फिफ्टीन। तो थीम बिल्कुल पिछले क्वेश्चन का था लेकिन रिवर्स डायरेक्शन में। वहाँ एडिशनल एम्प्लॉय आ रहे थे, यहाँ एम्प्लॉय जो थे, जो जिनको हमने कंसिडर कर रखा था वही छोड़ के जा रहे हैं, ठीक है। सो ट्वेंटी वन थर्टी डेज ये बना टोटल वर्क डन। तो इन ट्वेंटी में से पाँच एक्स डेज के बाद निकल लिए और पंद्रह स्टार्ट टू एंड यानी थर्टी फाइव डेज डटे रहे। As per new information thirty five days तक काम चला। तो इसको टुकड़ों में कर लो, पाँच into x plus fifteen into thirty five, solve किया, ये टोटल वर्क डन प्लस ये टोटल वर्क डन, इक्वेट किया, आंसर आ गया। कम ऑन गाइस, अब देखो ये है इस वाले वैरायटी की लास्ट वैरायटी क्वेश्चन। इसको अब देखो अच्छी से, क्योंकि यहाँ पे आप क्वेश्चन पढ़ के भी समझ रहे होंगे। बस गाइस ये एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे, फिर हम मतलब आज के लेक्चर का नहीं, फिर वो इफिशियंसी वाले, फिर वो वेजेस वाले क्वेश्चंस को भी देख लेंगे फटाफट। तो गाइस इस क्वेश्चन में देखो, piece of work can be done by six men and five women in six days. तो इस क्वेश्चन में नया क्या लग रहा है? अब तक आप देख रहे थे twenty workers, thirty men, twenty engineers, thirty, एक सेम कैटेगरी ऑफ वर्कर दिया जा रहा था। सेम कैटेगरी, इंजीनियर है तो इंजीनियर, वर्कर है तो वर्कर, मेन है तो मेन। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन आया है जहां पे आपको दो अलग-अलग कैटेगरी मिक्स कर दिया है, मेन भी वीमेन भी, और भाई दोनों की इफिशियंसी अलग-अलग होती है ना। तो अब ऐसे क्वेश्चन को बहुत स्मार्टली सिस्टमेटिकली हैंडल करना है गाइस। कैसे मैं बता रहा हूँ, पहले तो इन कैटेगरी का आपस में रिलेशन बनाना होता है कि मेन का एक मैन का एक दिन का काम या एक वुमन के एक दिन के काम के कितने बराबर है, किस प्रोपोर्शन में, ये रिलेशन बनाना होता है, ठीक है। अब ध्यान दो, तो ये क्वेश्चन मैं करूंगा, फिर आपके लिए एक होमवर्क भी दूंगा, है ना, बिल्कुल इसी तरह का। चलो, a piece of work can be done by six men and five women in six days. Guys first situation क्या है?
अगेन आपको पता है कि यहाँ टोटल वर्क डन, जब लॉट में वर्कर दिए होते हैं तो टोटल वर्क डन कैसे निकलता है, मेन इनटू डेज। बट इस बार सिर्फ मेन नहीं है, वीमेन भी है। तो मैंने ये भी तो कहा था स्टार्टिंग में कि अगर वीमेन दिया है तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, वीमेन इनटू डेज, है ना। तो यहाँ पे दोनों चीजें तो हम दोनों मेंशन करेंगे। तो भाई पहले सिचुएशन का मुझे बताओ, इस सिचुएशन का टोटल वर्क डन क्या हो गया, 6 men and 5 women can do the work in 6 days. तो मुझे बताओ गाइज, यहाँ पे मैं ऐसा बोल दूं total work done is equal to 6 men working for 6 days, यानी 6 into 6 36 man days plus 5 women working for 6 days 30 women days. ऐसे होता है ना फॉर्मूला, मेन इनटू डेज। अब यहाँ पे वीमेन भी, इसलिए वीमेन इनटू डेज दोनों को अलग अलग लिखा, हमें समझना चाहिए इसलिए। तो फर्स्ट सिचुएशन में मेन और वीमेन साथ में, देखो टुगेदर भाईचारे से काम हो रहा है इसलिए हमने प्लस बोला। 6 men working for 6 days, 6 into 6 36 man days. 5 women working for 6 days, 5 into 6 30 women days. ये एक टोटल वर्क डन बना। भाई टोटल वर्क डन तो ये भी तो बनता है ना। और देखो उसने एक सिचुएशन और क्या दे दी है, और 3 men and 4 women in 10 days. Same काम वो बोल रहा है 3 men and 10 women 10 दिन में करती है। जो काम guys 6 men and 5 women 6 days में करती है, वही काम, यानी वही टोटल वर्क डन। ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए इतना लिख रहा हूँ, वही total work done 3 men and 4 women 10 दिन में कर रही है। सो यानी 3 men working for 10 days कितना हो गया, 30 men days plus 4 women working for 10 days 40 women days. Same work done है, जो ये वर्क डन है वही ये वर्क डन है, क्योंकि क्वेश्चन ने क्लियर बोला है it can be done, uh, 3 men and 4 women in 10 days. जो काम 6 मेन और 5 वीमेन 6 दिन में कर रही थी। तो भाई 6 men 5 women 6 days ये बना total work done. 3 men and 4 women in 10 days ये बना टोटल वर्क डन। और काम तो दोनों सेम है, तो क्या मैं इन दोनों को इक्वेट कर सकता हूँ? ये भी वही है, ये भी वही है, यानी दोनों का एल एच एस सेम है, दोनों के आर एच एस को इक्वेट कर लो। यानी मैं बोल सकता हूँ 36 M D plus 30 W D is equal to 30 M D plus 40 W D. Guys क्या हो गया, 30 डब्ल्यू डी इधर गया, यानी क्या हो गया 10 डब्ल्यू डी माइनस हो जाएगा ना, यानी 30 एम डी इधर आ गया, 36 M D minus 36 M D. तो guys M D upon W D क्या हुआ, समझ रहे हो मैंने क्या किया, एम डी को एज इट इज रखा, डब्ल्यू डी को इधर ले लिया, डिवाइड कर दिया, तो यहाँ 10 एज इट इज रहेगा, 6 इधर चला जाएगा, है ना, तो डिवाइड हो जाएगा। मतलब ये क्या हुआ गाइस, फाइव इज टू थ्री। इसका मतलब समझ रहे हो, एक मैन एक दिन में 5 यूनिट बनाता है, तो वही एक वुमन एक दिन में 3 यूनिट बनाती है।
समझ रहे हो? एक मैन एक दिन में फाइव यूनिट, वही एक वुमन एक दिन में सिर्फ तीन यूनिट, ये बन गया दोनों का रिलेशन। तो अब देखो मैं टोटल वर्क, अब ये अगर चीज मैं इस इक्वेशन में रखूं या इस इक्वेशन में रखूं, मुझे क्या मिल जाएगा? Total work done, total work done मिल जाएगा। और फिर जो क्वेश्चन उसने हमें पूछा है कि बताओ कि वही वर्क डन, वही वर्क डन जो सिक्स मैन फाइव वीमेन छह दिन में कर रहे थे, थ्री मैन फोर वीमेन दस दिन में कर रहे थे, वही वर्क डन अगर nine man and fifteen women करेंगी तो कितने दिन में होगी? It can be done in how many days. उसके लिए पहले टोटल वर्क डन एक सेम प्लेटफॉर्म पे निकाल लो, यहाँ अलग अलग है भाई। ये पता है क्या मस्त वैरायटी है, ये बेसिक के ऊपर वाली वैरायटी है, ये फाउंडेशन के ऊपर वाली है, लेकिन मस्त है, एकदम ईजी है, सिस्टमेटिक है। तो पहले तो आपने दोनों सिचुएशन से टोटल वर्क डन निकाला और पता है दोनों सेम है, इक्वेट किया, रिलेशन निकाल लिया। मैंने स्टार्टिंग में कहा था ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का थीम है कि जितनी भी अलग अलग कैटेगरी दी है उनको एक रिलेशन में डाल दो, क्योंकि दोनों की इफिशियंसी अलग है, मैन की और वुमन की। अब हमें समझ गया क्या है, एक मैन एक दिन में पाँच यूनिट करता है तो एक वुमन एक दिन में तीन ही यूनिट करती है। और एस, एक बार आपका ये रिलेशन बिल्ड हो गया तो उससे टोटल वर्क डन निकाल लो। तो गाइस देखो, अगर मैं ये फर्स्ट इक्वेशन में रख दूं तो टोटल वर्क डन क्या बन जाएगा, thirty six into M D, M D कितना है फाइव, तो थर्टी सिक्स इंटू फाइव जो कि वन एटी होता है, plus thirty into W D, W D कितना है थ्री, तो गाइस ये कितना हुआ वन एटी प्लस नाइन्टी, कितना हुआ one eighty plus ninety, two seventy, two seventy. इतने काम, इतना यूनिट ऑफ वर्क डन हमें करना है, इतना यूनिट ऑफ वर्क डन हमें करना है। और किससे करवाना है, नाइन मेन एंड फिफ्टीन वुमेन में। तो इन हाउ मेनी डेज, तो मैं मान लेता हूँ कि ये होता है इन, ये होता है इन एक्स डेज, एक्स डेज, यानी 270 वर्क डन हमें करना है, समझ रहे हो ना। और गाइज आप बोलोगे सर फर्स्ट सिचुएशन में रखा इसलिए 270 अगर सेकंड में रखते तो चेक कर लो, 30 इंटू फाइव कितना हुआ 120, प्लस 40 इंटू थ्री कितना हुआ ये, अच्छा एक सेकंड ना, 30 इंटू फाइव वन फिफ्टी, वही तो बोलूँ गलत का मतलब सेम अलग अलग कभी नहीं आएगा, हमेशा सेम आएगा। तो 30 इंटू फाइव कितना हुआ, 30 into five one fifty and 40 into three one twenty, देखो फिर से 270 आया। तो डजेंट मैटर, ये दोनों सेम ही है, इनको हमने सेम ही लिया है तब जाके रिलेशन बनाया। तो ये फाइव और थ्री आप इसमें रखो या इसमें रखो फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने फर्स्ट में रखा तो भी 270, सेकंड में रखा तो भी 270। तो गाइस इसका मतलब क्या हुआ, टोटल वर्क डन आपका क्या आया 270 यूनिट, है ना। और ये हमें किससे करना है, नाइन मेन एंड फिफ्टीन वुमेन से। और क्वेश्चन बोल रहा है इन हाउ मेनी डेज, हमने मान लिया एक्स डेज, तो खत्म। अब देखो लो total work done nine men working for X days कितना आया, nine X M D plus fifteen women working for X days कितना आया, फिफ्टीन एक्स डब्ल्यू डी। और M D upon W D का रिलेशन अभी हमने क्या निकाला था, फाइव बाई थ्री। तो बस एम डी और डब्ल्यू डी की वैल्यू रख दो। टोटल वर्क डन भी हमें पता है कितना है, two seventy, nine x, M D कितना है five plus fifteen x, W D कितना है थ्री, ये nine forty five x, fifteen three jar forty five x, यानी कितना हुआ ninety x is equal to two seventy, zero zero कटा guys, twenty seven upon nine, three is the answer. Nine इधर डिवाइड कर लेगा ना, तो एक्स पूछा था आपको कि nine man and fifteen women कितने दिन में करेंगे, हमने मान लिया था एक्स, जो आया three days. Simplest question definitely तब जब ये प्रोसेस समझ जाए, ये फंडा, ये कंसेप्ट समझ जाए। मैंने कहा ना ये फाउंडेशन नहीं है, ये डेफिनेटली फाउंडेशन लेवल नहीं है, लेकिन फाउंडेशन के साथ साथ वो चीज़ भी मैं आपको करवाऊंगा जो ईजी है, जो फाउंडेशन से बिल्कुल जुड़ी हुई है, है ना। सो गाइस समझ गए होंगे आप। तो एक बार फिर से इसका फास्ट में एक्सप्लेनेशन समझ लो। Six men five women six days में अगर काम कर रही, मतलब आप क्या करोगे, men in two days women in two days और साथ में कर रही इसलिए प्लस, यानी thirty six M D plus thirty W D, और वही काम three men and four women दस दिन में कर रही, so three into ten thirty M D plus four into ten forty W D. फिर आपने क्या किया गाइस, ये कैटेगरी सेम करी, तो thirty six minus thirty six M D, W D W D उधर शिफ्ट किया, ये टेन डब्ल्यू डी, और इसी तरह आपका M D upon W D का गाइस जो रिलेशन है वो कितना बना, फाइव अपॉन थ्री। और ये एम डी और डब्ल्यू डी की वैल्यू आप इस इक्वेशन में रखो चाहे इस इक्वेशन में रखो, आपको मिल गया टोटल वर्क डन, जो कि कितना आया two seventy, M D five W D three या M D five W D three. तो इतना वर्क डन आपको करवाना है, किससे करवाना है, nine men and fifteen women से, इन कितना दिन, एक्स डेज। तो nine into x nine x, M D, M D की वैल्यू रख दो five plus fifteen into x fifteen x women है ना, वुमेन यानी डब्ल्यू डी, तो फिफ्टीन एक्स डब्ल्यू डी की वैल्यू है three is equal to two seventy. Total work done तो हो गया। Nine five jar forty five x, fifteen three jar forty five x, forty five plus forty five ninety x. जैसे आपका टॉपिक पे होल्ड आता है, मेजोरिटी चीज़ें आप मन ही मन करना शुरू कर देते हो, तो x is equal to three. तो ये मैंने आपको फिर से फटाक फटाक से सॉल्यूशन बता दिया। अब करना क्या है, तो करना ये है गाइस, इस क्वेश्चन को एज अ होमवर्क आपने करना है। सेम क्वेश्चन है, बस वैल्यूज अलग है, सिर्फ वहां पे मेन और वीमेन थी, यहाँ पे मेन और बॉयज दो कैटेगरी है, तो फिर से है तो दो अलग अलग कैटेगरी, दोनों की इफिशियंसी अलग है, तो दोनों को सेम प्लेटफॉर्म पे यानी एक रिलेशन में डालो, तो दो men and three boys can do the work in ten days, इससे एक इक्वेशन बनेगा। Three men two boys in eight days, दोनों को इक्वेट करना, मेन डेज और बॉय डेज का एक रिलेशन बनेगा। फिर total work done units form में आ जाएगा। फिर वही चीज two men one boy in how many days, x days.
एक्स डेज लेके सॉल्व कर लेना, एक्स निकल जाएगा। तो गाइज ये आपके लिए होमवर्क है और सबने इसका रिप्लाई जरूर करना। हो सकता है इस लेक्चर में आपको दो होमवर्क दूं, तो होमवर्क वन ये आंसर, होमवर्क टू नंबर के साथ आंसर करना, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट आप में से यार होमवर्क का आंसर करते हो, super guys, keep it up. DPP कर रहे हो, बहुत बढ़िया। डीपीपी का सॉल्यूशन अभी हमने देखा है, और देखेंगे भाई, डोंट वरी, और भी बाकी टीचर्स का देखोगे, मेरा देखोगे, है ना, बट होमवर्क भी करते जाओ यार, ठीक है। तो गाइज ये वैरायटी होती है समाप्त। तो सेशन वन अगर नहीं भी देखा होगा तो भी आपको डेफिनेटली ये वैरायटी चमकी होगी, क्योंकि अपने आप में एक हटके थी। अब हम ऐसे क्वेश्चन देखने वाले जिसमें अगेन सेशन वन का अब नॉलेज रिक्वायर्ड है। अब यहाँ से अगर कोई चीज़ें आपको नहीं समझे तो इसीलिए नहीं समझ रही क्योंकि सेशन वन आपने नहीं देखा। मैं समझाने की कोशिश तो पूरी करूंगा, लेकिन आपने अगर थोड़ा बहुत भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है तो सेशन वन देख लेना। और जिन्होंने सेशन वन देखा है उनको तो हंड्रेड परसेंट समझेगा, क्योंकि यहाँ पे अब वही क्वेश्चन आने वाले हैं जहाँ पे वर्कर इंडिविजुअल उनका डेज दिया है, फिर उससे आप रैंडम अप्रोच या सिस्टमेटिक अप्रोच से टोटल वर्क डन मानते हुए सॉल्व करोगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ बेस्ट है, जो क्वेश्चन आएंगे ये किस पे होंगे, efficiency of one worker with respect to other, efficiency based. Starting में कहा था ना कि A is twice efficient than B, A is thrice efficient than B, ऐसा बोला होगा तो उसको कैसे टैकल करना है। रेडियो गाइस करे तो यार देखो अगेन कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन है, मतलब जिन्होंने फर्स्ट सेशन नहीं देखा है वो बाद में देख लेना, लेकिन यहाँ बने रहो, समझ जाएगा आप लोगों को। Arun and Vinay together can do the piece of work in seven days. तो देखो दोनों मिलकर सात दिन में काम कर रहे हैं। अगेन आपको याद है ना हम क्या कर लेते थे, टोटल वर्क डन एज्यूम कर लेते थे। So let's assume total work done है ट्वेंटी वन यूनिट्स का, मतलब हमें किसी तो आइटम के ट्वेंटी वन यूनिट बनाना है, मान लो ये पेन हमें बनाना है ट्वेंटी वन यूनिट। तो अरुण और विनय टुगेदर सात दिन में काम खत्म कर लेते थे, तो इसका मतलब दोनों मिलकर कितने तीन यूनिट बना सकते हैं एक दिन में। एक दिन में तीन यूनिट बनाएंगे तभी तो सात दिन में काम खत्म होगा ना। Now if Arun does twice as much as work as Vinay, बस ये वाली इंफॉर्मेशन जब क्वेश्चन में दी होती है उसी को मैं अभी कवर कर रहा हूँ। जो मैंने बोला ना इफिशियंसी बेस्ड, यानी एक वर्कर का विथ रिस्पेक्ट टू अदर, बस यही है वो, ठीक है, यही है वो। सो गाइज यहाँ पे आपको क्लियरली अरुण की इफिशियंसी दे दी है, Arun does twice as much as work as Vinay in a given time. मतलब अरुण ये डबल इफिशियंट है विनय से, क्योंकि दिए हुए टाइम में जितना विनय करता है उससे डबल काम अरुण करता है। तो गाइज अगर मैं मान लूं कि विनय एक यूनिट बनाता है एक दिन में, तो अरुण कितना बना लेगा? सिंपल सी बात है यार, बच्चा भी बता देगा कि अरुण, अरुण ट्वाइस इफिशिएंट है तो उससे डबल बनाएगा ना। अगर विनय एक यूनिट बना रहा है तो अरुण बना लेगा दो यूनिट। तो गाइस दोनों मिलकर कितने यूनिट बना लेते हैं? थ्री यूनिट बना लेते हैं पर डे। ये हमने क्या माना है? Per day per day per day. तो दोनों मिलकर तीन यूनिट पर डे बनाते हैं। और हमें ये भी पता है कि सात दिन में काम खत्म होता है। तो गाइस हमने टोटल वर्क डन क्या मान रखा है? ट्वेंटी वन यूनिट। और अगर वो सात दिन में काम खत्म होता है तो दोनों मिलकर अरुण एंड विनय दोनों मिलकर ट्वेंटी वन अपॉन सेवन कितने यूनिट बनाते हैं? Three units per day. Guys देखो ये तो हमारे अजम्पशन से मैच हो गया, ये तो हमारे अजम्पशन से क्या हो गया, मैच हो गया ना, थ्री यूनिट्स पर डे।
क्योंकि अगर 21 यूनिट ये हमने माना है टोटल वर्क डन, सात दिन में दोनों मिलकर करते तो दोनों मिलकर कितने यूनिट बनाते हैं, 21 यूनिट बनाने के लिए सात दिन लेते हैं, यानी थ्री यूनिट्स पर डे। और हमें ये भी पता है कि विनय से अरुण क्या है, विनय से अरुण डबल इफिशिएंट है, मतलब इनके इफिशिएंसी का ratio क्या है, वन इज टू टू। इसका मतलब अगर विनय एक यूनिट बनाता है तो अरुण दो बनाता है, यानी दोनों मिलकर कितने यूनिट बना लेते हैं, तीन यूनिट पर डे। यार ये तो एग्जैक्ट इससे मैच हो गया। इसका मतलब वाकई में विनय एक दिन में एक ही यूनिट बनाता है और अरुण दो बनाता है। ये क्या हो गया, बिल्कुल हमारे दिए हुए इंफॉर्मेशन से मैच हो गया। तो अब मैं बोल सकता हूं कि एक यूनिट पर डे विनय बनाता है और टू यूनिट्स पर डे अरुण बनाता है। तो क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है सिर्फ अरुण का, how long will Arun alone take to do the work. Work क्या करना है भाई, 21 यूनिट बनाना है, और अरुण एक दिन में कितना बनाता है, दो, तो 21 यूनिट के लिए कितना लेगा, 10.5 days, 10.5 days. Guys again जो फर्स्ट सेशन देखे हो ना उनको मैं गारंटी लेता हूँ हंड्रेड परसेंट समझ रहा होगा, लेकिन जो सेकंड सेशन से डायरेक्ट आए हो, वैसे था क्वेश्चन कॉमन सेंस का, लेकिन अगर थोड़ा भी कॉन्फिडेंस कम ज़्यादा हो रहा है तो बाद में सेशन वन देख लेना, ये चमक जाएगा, ठीक है। तो फिर से गाइस देख लो, अरुण विनय दोनों मिलकर सात दिन में काम करते हैं, तो यहाँ टोटल वर्क डन हमने मानना होता है, एक अप्रोच हमने देखा था लास्ट लेक्चर में, तो 21 यूनिट काम करना है, तो अरुण एंड विनय दोनों मिलकर 21 यानी कितना सात दिन में करते हैं, यानी थ्री यूनिट्स पर डे। बहुत बढ़िया, थ्री यूनिट्स पर डे। अब क्वेश्चन बोल रहा है अरुण डबल इफिशिएंट देन विनय से, यानी विनय और अरुण की इफिशिएंसी का रिलेशन क्या है, वन इज टू टू, जितना विनय उससे डबल अरुण। इसका मतलब एक यूनिट अगर विनय बनाता है तो दो यूनिट अरुण बनाता है, और दोनों मिलाकर तीन हो गए। और हमें यही तो इन्फॉर्मेशन मिली थी ना कि अरुण और विनय दोनों मिलकर एक दिन में थ्री यूनिट बनाते हैं, उसमें से विनय कितना बनाता है एक, और अरुण कितना बनाता है दो, खत्म। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि वही काम अगर अरुण अकेला करेगा, ये काम अरुण अकेला करेगा, यानी 21 यूनिट अरुण अकेला बनाएगा, उसकी स्पीड क्या है टू यूनिट पर डे, दो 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 पर डे बनाते हुए वो 21 यूनिट के लिए कितना डेज लेगा गाइस, 10.5, खत्म। कम ऑन <clears throat> देखो next, one filling pipe A is six times faster than second, A six times faster than second, मतलब अगेन गाइस अगर मान लो यहाँ पे ए और बी में रिलेशन देखो तो ज्यादा फास्टर ज्यादा एफिशिएंट कौन है, ए, ए वो भी सिक्स टाइम्स फास्टर, मतलब बी अगर एक लीटर भरता है एक दिन में या एक घंटे में या एक मिनट में, जो भी आपको डेज मिनट आवर्स जो भी यूनिट दिए हैं, तो ए कितना भर सकता है, सिक्स लीटर। पिछले एग्जांपल में आपने देखा अरुण और विनय में डबल का रिलेशन था, यहाँ सिक्स टाइम्स। तो अगर बी एक लीटर भरता है एक मिनट में, क्योंकि देखो यहाँ पे आपको मिनट का हिसाब दिया है इसलिए मैं मिनट्स की बात कर रहा हूँ, तो बी अगर एक लीटर भरता है एक मिनट में, बी अगर एक लीटर भरता है पर मिनट, तो ए कितना भरेगा गाइज, ए उससे सिक्स टाइम्स फास्टर है, यानी सिक्स टाइम्स इफिशिएंट है, तो छह लीटर पर मिनट।
हाँ, समझ रहे हो? तो गाइज हमारे हिसाब से अब क्वेश्चन ने क्या बोल दिया, if B can fill the cistern in 28 minute, B अकेला एक सिस्टर्न 28 मिनट में भरता है, यानी एक सिस्टर्न है उसकी कैपेसिटी हमें नहीं पता, वो बी अकेला 28 मिनट में भरता है। तो गाइज अगेन मैं मान लेता हूँ इसका टोटल वर्क डन है 28 का मल्टीपल ले लो 84, 84 लीटर, मतलब टोटल वर्क डन करना मतलब क्या है, सिस्टर्न को भरना, और ये सिस्टर्न की कैपेसिटी हमने क्या मान ली 84 लीटर, और बी इसको भरने के लिए 28 मिनट लेता है 28, तो बी का पर मिनट काम क्या हो जाएगा 84 अपॉन 28, यानी कि कितना हुआ 3 लीटर पर मिनट, 3 लीटर पर मिनट। तो गाइस इनफैक्ट एक काम करो ना, ये, ये, ये इसकी जरूरत ही नहीं थी, सीधा आपको पता है कि ए और बी में क्या रिलेशन है, जितना बी है उससे 6 टाइम्स ए है इफिशियंसी वाइज। तो हमने पहले तो बी की इफिशियंसी निकाल ली, क्योंकि हमें पता है कि एक सिस्टम भरने के लिए बी 28 मिनट लेता है, तो मैंने मान लिया उस सिस्टम की कैपेसिटी 84। मैंने कहा है ना पिछले लेक्चर में कि मल्टीपल में लो तो काम आसान हो जाता है, तो 28 का मल्टीपल 56, 84 कुछ भी ले लो, मैंने 84 ले लिया। तो बी को 3 लीटर भरता है एक मिनट में, और उससे भाई उससे 6 टाइम फास्टर ए है, तो ए कितना भरेगा 6 इंटू थ्री, अगर ये 3 लीटर पर मिनट भरता है तो ए भर देगा 18 लीटर पर मिनट। समझ रहे हो इफिशियंसी के क्वेश्चन को कैसे टैकल करना है। तो खत्म, दोनों मिलकर कितने भर देते, 3 प्लस 18 21 लीटर। दोनों मिलकर एक मिनट में कितना भरते, 21 लीटर। क्वेश्चन बोल रहा है कि बताओ find the time when cistern will be full if both pipes are open together. Question बोल रहा है अगर दोनों साथ में काम करे भाईचारे से टुगेदर तो कितना टाइम लगेगा। अब टोटल कैपेसिटी कितनी है 84, और दोनों मिलाकर कितने भरते हैं 21 लीटर एक मिनट में। तो एक मिनट में 21 लीटर, तो 84 लीटर भरने के लिए कितना भाई 21 फोर जार, टेबल बाय हार्ट है तो खेल खत्म, 21 फोर जार 84। समझ रहे हो गाइस, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है यार। पिछला लेक्चर तो मतलब आपको पूरी क्लैरिटी दे ही दिया है, लेकिन फिर भी जो डायरेक्ट अभी आए हो, बार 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 बता रहा हूँ, कुछ नया नहीं है, कॉमन सेंस है। उसने बोल दिया है कि बी जो है वो एट्टी, 28 मिनट लेता है एक सिस्टम भरने के लिए, तो टोटल कैपेसिटी मैंने क्या ले ली 84 लीटर, इसी को मैंने बोल दिया टोटल वर्क डन। तो बी को कितना टाइम लगेगा 28 मिनट लग रहा है, तो वो एक मिनट में कितना भरता है, अगर 28 मिनट में 84 लीटर भरता है तो एक मिनट में भरता है 3 लीटर पर मिनट, और ए उससे 6 टाइम फास्टर है, तो ये तो बोलने की जरूरत नहीं, अगर 6 टाइम फास्टर है तो 6 टाइम अच्छा काम करेगा, तो 6 इंटू थ्री एटीन लीटर पर मिनट, तो दोनों मिलकर कितने हो गए 21 लीटर पर मिनट। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि बताओ अगर दोनों मिल जाए साथ में तो कितने टाइम में सिस्टम भर जाएगी। सो 84 अपॉन 21, मन में सॉल्व कर सकते हो यार आप, कंसेप्ट पे एक बार कॉन्फिडेंस आ जाए तो। चलो, two men A and B started a job in which A was thrice as good as B. A और बी में A is thrice as good as B, मतलब अगर बी एक यूनिट बनाता है पर डे है ना, तो ए कितना बनाएगा 3 यूनिट्स पर डे।
Three units per day, thrice efficient है। नाउ तो guys A was thrice as good as B and therefore took 60 days less than B to finish the job. कोई तो एक जॉब, अब सिंपल सी बात है, ए अगर थ्राइस इफिशिएंट है तो कम डेज लेगा, लेकिन कितना कम डेज लेगा ये क्वेश्चन ने दे दिया 60 डेज लेस। गाइस मुझे बताओ, चलो कितना जॉब है, कौन सा जॉब है हमें नहीं पता फिलहाल, तो आप मुझे ये बताओ कि अगर बी एक यूनिट एक दिन में बना रहा है और ए उससे तीन गुना अच्छा है तो तीन यूनिट पर डे उसी दिन में बना रहा है, तो बी को अगर तीन यूनिट बनाने हैं, बी को तीन यूनिट बनाने हैं, एक यूनिट अगर वो एक दिन में बना रहा है तो वो थ्री यूनिट्स कितने दिन में बनाएगा गाइस? थ्री डेज में। थ्री डेज में मतलब तीन यूनिट बनाने के लिए दोनों का कंपैरिजन आप कर सकते हो। गाइस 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 तीन यूनिट बनाने के लिए क्या इन दोनों का कंपैरिजन कर सकते हो? ए जो बी है वो तीन यूनिट तीन दिन में बनाता है और ए तीन यूनिट एक ही दिन में बनाता है। मतलब अगर मैं बात करूं तीन यूनिट की तो ए कितना दिन उससे कम ले रहा है? क्योंकि क्वेश्चन ने यहाँ पे डायरेक्ट पिछले क्वेश्चन की तरह, पिछले क्वेश्चन की तरह बी को कितना टाइम लगता है वो दिया नहीं। इस बार क्वेश्चन ने चालाकी से डेटा दिया है। क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई ये जो बी है ना उसके कंपैरिजन में ए सिक्सटी डेज लेस लेता है। ये सिक्सटी डेज जो है ये क्या ए के दिए हैं, बी के दिए हैं? नहीं, दोनों का डिफरेंस दिया है कि ए उससे थ्री टाइम्स फास्टर है इसलिए वो सिक्सटी डेज लेस लेता है। ये तो हमें भी पता है कि अगर वो फास्टर है तो कम ही लेगा। कितना कम लेता है क्वेश्चन ने दे दिया सिक्सटी डेज, लेकिन टोटल कितने यूनिट के लिए ये हमें नहीं पता। तो हमने देखा कि यार ए ये उससे थ्री टाइम्स इफिशियंट है, मतलब अगर ये एक यूनिट बनाता है एक दिन में तो बी जो बी है वो एक यूनिट अगर एक दिन में बना रहा है तो ए उसी दिन में तीन यूनिट बना लेता है। तो ए को अगर तीन यूनिट एक दिन में बनता है तो बी को वही तीन यूनिट तीन दिन लगते हैं। तो भाई मुझे बताओ तीन यूनिट में अगर मैं बात करूं तीन यूनिट की तो ए कितना कम डेज लेता है? दो दिन। देखो ये तीन दिन में बना रहा है, ये एक दिन में बना रहा है, तीन यूनिट, बात हो रही है तीन यूनिट की। तो मैं बोल सकता हूँ कि दो डेज लेस लेता है वो तीन यूनिट बनाने के लिए। तो क्वेश्चन तो बोल रहा है सिक्सटी डेज लेस लिए हैं, तो उससे कितने यूनिट है का काम है ये हमें समझ जाएगा। दो डेज का लेस यानी गैप आता है तीन यूनिट के लिए, तो साठ डेज का जो लेस लिया है उसने ए ने as compare with B, sixty days का जो गैप आया है वो कितने दिन के लिए गाइस, क्या हम ये निकाल सकते हैं? अब ये डेज लेस डेज लेस छोड़ो, यूनिट यूनिट छोड़ो, तो two x is equal to one eighty cross multiplication है ना, तो एक्स कितना नाइन्टी। तो गाइस टोटल वर्क डन है नाइन्टी यूनिट्स का, ये क्या मिला टोटल वर्क डन। तो क्वेश्चन आपको बोल रहा है then how many days will be take to finish the job if they start working together. तो गाइस बी एक दिन में कितना बनाता है एक यूनिट, उसी दिन में ए कितना बनाता है तीन, तो टुगेदर, टुगेदर पूछा है ना, तो टुगेदर कितने हो गए फोर यूनिट्स पर डे। तो चार यूनिट पर डे बना रहे हैं, हमें टोटल वर्क डन कितना करना है नाइन्टी यूनिट्स का, तो ninety upon four twenty two point five यानी ट्वेंटी टू एंड हाफ।
Twenty two and half. Simplest question guys, एक बार वापस बताऊंगा, थोड़ा सा ये हेवी जा रहा होगा आपको क्योंकि ये फाउंडेशन से अगेन ऊपर की वैरायटी आ गई है, लेकिन बहुत ईजी है गाइस, बहुत ईजी है। और उनको तो आई डोंट थिंक कि हेवी जा रहा होगा जिन्होंने फर्स्ट सेशन शिद्दत से देखा है। तो चलो गाइस एक बार वापस बता रहा हूँ, A and B two men started a job in which A is thrice than B, मतलब बी जितना यूनिट बनाता है उससे ए तीन गुना ज़्यादा बनाता है। नाउ और डेफिनेटली जब ए फास्टर है तो कम टाइम लेगा, तो कितना कम टाइम ले रहा है, sixty days less than B. तो गाइस पहले तो आप बोलो कि अगर बी ए अगर तीन यूनिट पर डे बना रहा है और बी एक ही यूनिट बना रहा है पर डे, तो बी को तीन यूनिट बनाने के लिए मैंने कहा कितने दिन लगेंगे, एक यूनिट एक दिन, तो तीन यूनिट तीन दिन। तो यार तीन दिन देखो, तीन तीन यूनिट का कंपैरिजन करो, ये तीन यूनिट एक दिन में बना रहा है, ये तीन यूनिट तीन दिन ले रहा है, यानी कितने का डिफरेंस आया, दो डेज का। तो ए दो डेज लेस ले रहा है, two days less for three unit, so two days less for three unit, तो sixty days less for how many unit, इससे हमें टोटल वर्क डन मिलेगा। सो डेज डेज कटा, टू एक्स हमारा वन एटी आया, तो एक्स कितना मिला नाइन्टी। ये गाइज हमारा आया टोटल वर्क डन। तो इतना काम हमें करवाना है, वो भी किससे, ए एंड बी टुगेदर। तो भाई आप ही बता दो, तीन यूनिट एक दिन, एक यूनिट एक दिन, मतलब चार यूनिट पर डे अगर मैं टुगेदर जोड़ दूँ तो, है ना। तो नाइन्टी डेज, सॉरी नाइन्टी यूनिट के लिए कितना डेज, अगर दोनों मिलके चार यूनिट बनाते हैं एक दिन में, तो नाइन्टी यूनिट के लिए कितना गाइस, साढ़े बाईस, ट्वेंटी टू एंड हाफ। चमका। और अगर चमका है तो फिर ये रहा आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन टू। थोड़ी देर पहले मैंने आपको होमवर्क वन दिया था, ये होमवर्क टू है, डिक्टो उसी टाइप का है। P is six time faster, जो आपको A is three times faster दिया था पिछले क्वेश्चन में, वो अब इस बार क्या दे दिया है, P is six times faster, ठीक है। And therefore takes forty minute less, जैसे पिछले एग्जांपल में सिक्सटी डेज लेस था, वो डेज में हिसाब था, ये मिनट्स में हिसाब है, कोई फर्क नहीं पड़ता। फोर्टी मिनट्स लेस, तो आप वही देखो कि P अगर Q अगर एक यूनिट बना रहा है एक मिनट में, यहाँ मिनटों का हिसाब लो, तो P उससे छः गुना अच्छा है, यानी छः यूनिट बनाएगा। तो Q वही छः यूनिट बनाने के लिए कितने दिन लेगा, छः दिन। तो P और Q में छः यूनिट के लिए कितने का गैप आया, फाइव डेज का। तो छः यूनिट के लिए फाइव डेज का गैप, यानी फाइव डेज वो लेस लेता है जो P है और सिक्स यूनिट, तो फोर्टी डेज जो लेस लिया है वो कितने यूनिट के लिए, इससे आपको टोटल वर्क डन मिलेगा। फिर टुगेदर क्या है वो आपको समझ जाएगा, दोनों मिलकर सात यूनिट एक दिन का बना रहे तो टोटल जो भी वर्क डन आएगा उसके लिए कितना। तो गाइज ये होमवर्क ट्राई करो और उसका आंसर मुझे देना कमेंट सेक्शन में एज होमवर्क नंबर टू मेंशन करना, तो समझेगा होमवर्क वन होमवर्क टू, ठीक है। चलो गाइज इसमें अब आते हैं wages paid inversely proportional to time required.
Wages paid inversely proportional to time required, ये भी आपको समझ ही गया होगा यार। वो बंदा सिंपली बात है, आप बोलोगे सर कैसे इनवर्सली, टाइम के इनवर्स कैसे? जो टाइम ज़्यादा कर रहा है वो तो ज़्यादा वेजेस लेगा ना, जो कम टाइम काम कर रहा है वो कम वेजेस लेगा। नहीं, आप इसको गलत समझ रहे हो। ये टाइम रिक्वायर्ड मतलब कोई काम करने में दो बंदे हैं, मान लो ये दीवार खड़ी करना है और ये दीवार अगर ए नाम का इंसान दस दिन में कर रहा है और सेम दीवार सेम दीवार बी नाम का इंसान बीस दिन में कर रहा है गाइस, इसका मतलब क्या हुआ? दोनों में आप किसको ज़्यादा इफिशिएंट बोलोगे? वो जो ज़्यादा दिन काम कर रहा है, देखो सर ये बीस दिन काम कर रहा है ये ज़्यादा इफिशिएंट है। नहीं, वो जो फटाफट काम कर रहा है भाई। तो ए इज टू बी में डेज का ratio अगर आपको वन इज टू टू दिया है, <clears throat> मतलब जो काम ये दस दिन में कर रहा है वही काम बी बीस दिन ले रहा है, इसका मतलब ए ज़्यादा इफिशिएंट है क्योंकि वो कम टाइम में काम कर रहा है। तो भाई ए को ज़्यादा पैसा मिलना चाहिए ना, और इसलिए जो कम डेज लेता है, समझो बात को, बात घूमकर कहाँ से आ रही है, ये रिलेशन कैसे बना, जो सेम काम करने में कम डेज लेता है वो ज़्यादा इफिशिएंट है, और ज़्यादा इफिशिएंट इसलिए ज़्यादा वेजेस। कम डेज लेने वाला ज़्यादा इफिशिएंट इसलिए ज़्यादा वेजेस। इनडायरेक्टली क्या हुआ, कम डेज लेने वाले को ज़्यादा वेजेस, ज़्यादा डेज रिक्वायर्ड जिसको है सेम काम करने को उसको कम वेजेस, क्योंकि वो कम इफिशिएंट। सिंपल है। देखो नाइन टू फाइव एक क्लर्क भी काम करता है, नाइन टू फाइव उस कंपनी का मैनेजर भी काम करता है, लेकिन दोनों की सैलरी में फ़र्क है ना, क्योंकि सैलरी इफिशियंसी के बेसिस पे डिपेंड करती है। ऐसा नहीं कि nine to five nine to five दोनों ने काम किया तो दोनों को सेम सैलरी हो, इफिशियंसी पे डिपेंड करती है, समझ रहे हो? तो उसी तरह गाइज यहाँ पे आपको ये बात समझनी है कि आप नंबर ऑफ डेज दोनों वर्कर का अगर आपको दिया है उससे आपको इफिशियंसी पता चलेगी, और इफिशियंसी के हिसाब से फिर आपको वेजेस का बंटवारा करना है। तो सिंपल सी बात है, जो कम डेज ले रहा है वो ज़्यादा एफिशिएंट है इसलिए उसको ज़्यादा वेजेस दो। इसका मतलब कम डेज वाले को ज़्यादा वेजेस, ज़्यादा डेज वाले को कम वेजेस, और इसी को हम क्या बोलते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो गाइस जब भी आपको डेज दिया है, मान लो ये डेज का ratio है, तो सीधा आपको क्या कर देना है, उसका रिवर्स कर देना है, आपको मिलेगा वेजेस का ratio, क्योंकि इनवर्स है। हमने वेरिएशन टॉपिक में यही सीखा है, इनवर्स यानी क्या, ratio का रिवर्स कर लो जब दो का हो तो, है ना। ए इज टू बी है तो वो वन इज टू टू आया डेज में, तो वेजेस में क्या आएगा two is to one. By chance wages में अगर टू इज टू वन है तो डेज में क्या आएगा वन इज टू टू, है ना। तो डेज से वेजेस, वेजेस से डेज आप निकाल सकते हो। लेकिन अगर तीन का है, मान लो ए बी सी, ए लेता है दस दिन, बी लेता है पंद्रह दिन, सी लेता है बीस दिन, ये डेज का दिया है, तो गाइज अगर मैं इसको फाइव फाइव से डिवाइड कर दूं तो two is to three is to four, ये आपको क्या मिला, डेज का रिलेशन, डेज। तो अब इससे वेजेस का रिलेशन कैसे निकालोगे? तो क्या वेजेस का relation four is to three is to two कर दोगे? नहीं भाई, ये सिर्फ उल्टा जो कर लेते हो ना, वन इज टू टू का two is to one, three is to five का फाइव इज टू थ्री, ये सिर्फ दो तक सीमित रखो। ये जो फंडा है, ये जो लॉजिक है दो तक, जब तीन आ जाए तो उसका उल्टा मत कर लेना। तीन आने का क्या कंसेप्ट होता है, आपको इनवर्स बोला है ना, तो अगर ये डेज का रिलेशन है गाइस, तो पता है वेजेस का रिलेशन क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी one by two, one by three, one by four, ये बनेगा वेजेस का ratio. और फिर आप ratio टॉपिक देख चुके हो, नहीं देखे हो तो मेरी पूरी प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगी इस चैनल पे, तो आप ratio, आप वेरिएशन सब देख सकते हो। तो गाइज आप अब इसको वेजेस को थोड़ा सिंप्लीफाई करना है तो आपने सीखा है ना, किसी भी ratio अगर फ्रैक्शन फॉर्म में है तो आप इन डिनोमिनेटर वैल्यू के कॉमन मल्टीपल से मल्टीप्लाई कर दो। तो टू थ्री फोर का कॉमन मल्टीपल कौन हुआ, ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ गाइज, तो ट्वेल्व से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, खेल खत्म। तो ये हो गया सिक्स, ये हो गया फोर, ये हो गया थ्री, यानी six is to four is to three बन गया आपके वेजेस का ratio. स्टूडेंट क्या करते हैं, दो का समझ लेते हैं, वन इज टू टू अगर डेज का ratio तो two is to one wages perfect है, परफेक्ट है, दो में चल जाता है क्योंकि बात वही बनती है। ये वन का रेसिप्रोकल वन बाय वन, ये टू का रेसिप्रोकल वन बाय टू, फिर से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो गया टू इज टू वन ही बनता है, इसलिए दो में चल जाता है। तीन में ऐसा मत करना two is to three is to four तो इसका उल्टा कर लिया four is to three is to two, ना, इनवर्स यानी क्या, रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल। तो डेज का ratio अगर ये है तो इन वेजेस का ये बन गया। और इसको सिंप्लीफाई करने के लिए तीनों डिनोमिनेटर के कॉमन मल्टीपल से मल्टीप्लाई किया ये, इसका मतलब अगर आप तेरह रुपये वेजेस बांट रहे हो तो छः रुपया ए को दो, चार रुपया बी को दो और तीन रुपया सी को दो। देखो ए को कम टाइम लग रहा है इसलिए उसको सबसे ज़्यादा वेजेस मिली, सबसे ज़्यादा टाइम बी को सी को लग रहा है इसलिए उसको कम वेजेस। तो वेजेस का जब भी क्वेश्चन आएगा ना तो आप देखना कि हर वर्कर को किस तरह से डेज लग रहे हैं, उसके हिसाब से इनवर्स फॉर्म में बांट देना। दो है तो डायरेक्ट उल्टा कर देना जो वेजेस का ratio है, और तीन है तो फिर इस तरह से। और वेजेस का ratio अगर दिया है तो उससे डेज का भी निकाल सकते हो इनवर्स लेकर, ठीक है। तो चलो गाइस शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। Baba alone can do the work in ten days and Anshu alone can do the work in fifteen days. तो बाबा टेन डेज, अंशु कितने दिन में, फिफ्टीन डेज, यानी डेज का ratio तो भाई एकदम बिंदास टू इज टू थ्री मिल गया है। और अगर ये डेज का ratio है तो वेजेस का ratio क्या हो गया, थ्री इज टू टू, बहुत शानदार। तो क्वेश्चन आपको क्या बोल रहा है, if total wages of the work is पचास, मतलब दोनों को साथ में काम करवाया और फिर उनको पचास रुपया दे दिया कि भाई आपस में बांट लो, आप दोनों का हिसाब पचास रुपया बनता है, आपस में बांट लो। बट क्या दोनों फिफ्टी फिफ्टी बांटना इंसाफ है? नहीं, क्योंकि हमें पता है इन दोनों में बाबा जो है वो इफिशियंट है, कम टाइम में उसने फटाफट फटाफट काम कर लिया होगा। अगर इतना काम हुआ है दोनों मिलकर, उसमें से हो सकता है इतना काम अकेले बाबा ने किया हो, भले ही दोनों रात से सुबह से रात तक थे, लेकिन फास्ट था ना बाबा, तो बाबा ने ज़्यादा काम किया, अंशु ने थोड़ा किया। तो फिर पैसा भी वैसे ही बांटो, लेकिन कैसे, जो डेज का ratio बना है उसका रिवर्स ले लो, ये वेजेस का ratio उसमें बांट दो। तो क्वेश्चन ने बोला है कि how much should Baba be paid if they work together for entire duration. होने दो, एंटायर ड्यूरेशन के लिए साथ में है, फिर भी बाबा को कितना मिलना चाहिए, ये ratio मत देखना, ये डेज का है, उसका उल्टा किया तो थ्री, अब ratio कैसे बांटना है पहले टॉपिक में सीखे हो, three upon total of the ratio five into fifty.
पचास पे अप्लाई कर दो ये ratio. बाबा का पूछा इसलिए थ्री अपॉन फाइव, अंशु का पूछा होता टू अपॉन फाइव, यानी सिंपल हो गया ना यार, three two two thirty twenty, Baba thirty Anshu twenty, orally कर सकते हो, समझ रहे हो। तो डेज दिया था, आपने क्या कर दिया उससे डेज के ratio से वेजेस का ratio निकाला और वेजेस का ratio अप्लाई कर दिया टोटल वेजेस पे, काम खत्म। Come on guys, now Apoorva can do the piece of work in twelve days. Apoorva अकेला बारह दिन में करता है। Apoorva and Amit complete the work together and were paid rupees fifty four and eighty one. दोनों ने एक काम को टुगेदर खत्म किया, अपूर्वा एंड अमित ने। पिछले एग्जाम्पल में दोनों के अलग अलग डेज दिए थे, उससे हमने वेजेस का ratio निकाला है ना, क्योंकि पिछले एग्जाम्पल में वेजेस टोटलिटी में दे दी थी। इस बार जिसने काम दिया है ना उसने देखा ज़्यादा काम किसने किया, कम किसने किया, और उसके हिसाब से दोनों को अलग अलग दिया है काम के हिसाब से। तो उसने अपूर्वा को दिया फिफ्टी फोर और अमित को दिया एटी वन। तो गाइस ये two is to three one क्या बना इस बार, वेजेस का ratio. बट कोई नहीं, अगर वेजेस का ratio पता है तो डेज का ratio भी उसी तरह से निकाल लो, यानी इसका इनवर्स, ये बन गया डेज का ratio. यानी अपूर्व और अमित के डेज का ratio क्या है, थ्री इज टू टू, अपूर्व और अमित, ये अपूर्व का थ्री, ये अमित का टू, ये बना डेज का ratio. उसमें से गाइज हमें अपूर्व का डे पता है ट्वेल्व, अपूर्व का डे कितना है ट्वेल्व, अमित का निकाल लो। अपूर्व का हमें पता है ट्वेल्व, तो अपूर्व की जगह रख दिया, अमित का निकाल लो। सो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से हमें अमित का कितना मिल जाएगा गाइज, ये हुआ ट्वेंटी फोर और थ्री इसको डिवाइड कर लेगा एट डेज, एट डेज। तो गाइज एक काम है जो अपूर्व बारह दिन में करता है और अमित उसी काम को कितने में करता है, एट डेज। ये हमने ढूंढ लिया किससे, वेजेस से। तो क्वेश्चन आपको बोल रहा है how many days must they have taken to complete the work together. तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, टोटल वर्क डन एज्यूम कर लेते हैं इन डेज का कॉमन मल्टीपल। चलो twenty four days, twenty four units, total work done क्या ले लिया हमने, ट्वेंटी फोर यूनिट्स। तो गाइज अगर अपूर्व बारह दिन लेता है चौबीस यूनिट बनाने के लिए, तो अपूर्व का एक दिन का काम कितना हुआ, टू यूनिट्स। और वही अमित इसी ट्वेंटी फोर को अकेला एट डेज में करता है तो उसका हुआ थ्री यूनिट्स। तो टुगेदर बोला है तो टुगेदर इनका काम कितना हुआ, फाइव यूनिट्स पर डे। तो गाइस अगर दोनों मिलके फाइव यूनिट्स पर डे करते हैं तो ट्वेंटी फोर के लिए कितना, तो ट्वेंटी फोर यूनिट्स के लिए अगर एक दिन में पांच यूनिट कर रहे हैं तो ऐसे ट्वेंटी फोर यूनिट के लिए कितना करेंगे, four point eight days, twenty four upon five. Simple है ना, पांच के लिए एक दिन तो ट्वेंटी फोर के लिए कितना, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया, आंसर आ गया फोर पॉइंट एट डेज।
चमका गाइस, तो वही होने वाला है, five x is equal to twenty four और फाइव उसको डिवाइड कर लेगा, फोर पॉइंट एट डेज। बहुत ईजी क्वेश्चन था। पिछले क्वेश्चन में तो बस वेजेस बांट के खत्म करना था, इस बार आपको दोनों का वेजेस अलग दिया था, वेजेस का ratio उसका उल्टा किया, इन्वर्स किया, डेज का ratio मिला। डेज में आपको एक बंदे का डेज एक्चुअल में पता था, अपूर्व का डेज अपूर्व और अमित का ये बना ratio, डेज वाला लेना है वेजेस वाला नहीं इस बार। तो अपूर्व का डेज पता था, अमित का निकल गया एट डेज। तो जो काम अपूर्व बारह दिन में करता है वही अमित आठ दिन में करता है। काम क्या है, हमने एज्यूम कर लिया ट्वेंटी ट्वेल्व और एट का कॉमन मल्टीपल ट्वेंटी फोर यूनिट बनाना। तो अपूर्व अगर ट्वेंटी फोर यूनिट के लिए बारह दिन लेता है तो एक दिन में दो यूनिट, और अमित उसी को आठ दिन में करता है तो एक दिन में तीन यूनिट, बराबर। तो एक दिन में दोनों का काम पांच यूनिट हुआ, तो पांच यूनिट एक दिन में, तो भाई ट्वेंटी फोर यूनिट के लिए कितना, खत्म, फोर पॉइंट एट फिनिश। तो गाइज अब आते हैं ऐसे ही सारे मिक्स वैरायटी के प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे, है ना, और खत्म करते फटाफट इस टॉपिक को। तो आ जाओ guys, a cistern can be filled by two pipes thirty and forty minutes. तो एक पाइप है, दोनों फिलिंग पाइप है ना, दोनों फिलिंग पाइप, क्योंकि पाइप में हमें देखना होता है कोई आउटलेट तो नहीं, यानी एम्प्टी करने वाली जो अपोज में काम करती है, ये हमने सब पिछले सेशन में देखा है। तो तीस और चालीस मिनट में रिस्पेक्टिवली वो काम खत्म करती है। मतलब एक मान लो ए पाइप है जो थर्टी मिनट लेती है भरने के लिए और बी फोर्टी। तो गाइज मैं अगेन यहाँ पे टोटल वर्क डन यानी सिस्टम की कैपेसिटी मान लेता हूँ वन ट्वेंटी लीटर। तो आप ही बता दो ए एक मिनट में अगर तीस मिनट लेती है तो एक मिनट में कितना भरेगी, चार लीटर, और बी चालीस मिनट लेती है तो एक मिनट में कितना भरेगी, तीन लीटर, ठीक है, यानी सात लीटर दोनों मिलकर पर मिनट। ये सारा हिसाब क्या है, पर मिनट। नाउ आगे देखो, both the pipes were open, हालांकि हमें ये टुगेदर का कोई यहाँ पे रोल है कि नहीं अभी फिलहाल पता नहीं है, लेकिन हमने दोनों का इंडिविजुअली पर मिनट तो निकाल लिया, four litre per minute and three litre per minute. Now if both the pipes were open at once, when the first pipe must be, दोनों को साथ में शुरू किया, लेकिन यार ऐसे क्वेश्चन हम पिछले सेशन में देख चुके हैं, अभी मैंने कहा ना प्रैक्टिस ही चल रही है अब, तो ऐसे क्वेश्चन पिछले सेशन में भी हमने देखे हैं। तो बोल रहा है when the first pipe must be turn off so that tank may be just filled in eighteen minute. दोनों को साथ में शुरू किया, ए को भी और बी को भी। ए हमारे लिए कौन है, फर्स्ट पाइप, बी कौन है, सेकंड पाइप। तो वो बोल रहा है बताओ फर्स्ट वाले को कब बंद किया, यानी फर्स्ट वाला यानी ए कभी तो बीच में बंद हो रहा है, तो दैट ये जो पूरी प्रोसेस चली अठारह मिनट चली। मुझे बताओ गाइस, यहाँ मैंने टोटल वर्क डन कितना मान लिया, एक सौ बीस, और अठारह मिनट तक दोनों को साथ में शुरू किया, भले ही फर्स्ट पाइप बीच में कभी तो बंद हो रहा है लेकिन सेकंड आखिरी तक काम कर रहा है ना, लास्ट तक काम कर रहा है, तो ये आखिरी तक कब तक प्रोसेस चली बताओ, ये लास्ट प्रोसेस कब तक चली, ये चली है टोटल 18 मिनट क्वेश्चन बोल रहा है। इसका मतलब ये जो सेकंड पाइप है, बी पाइप है, इसने पूरे 18 मिनट काम किए। तो आप ही बता दो यार, ये तीन लीटर एक मिनट में भरता है तो 18 मिनट में कितना भर देगा, सो 18 इंटू थ्री 54 लीटर। तो 120 में से 54 तो किसका काम हुआ, बी का, मतलब बचा कितना, बचा कितना बता दो आप, 46 एंड 20 66, तो 66 लीटर काम करना है भाई। 66 का हमें क्या करना है, अभी भी 66 लीटर का टंकी भरनी है। वो कौन भरेगा, ए भरेगा, और ए की कैपेसिटी कितनी है, चार, चार लीटर पर मिनट। तो 66 भरने के लिए उसने कितना टाइम लिया होगा, तो 66 अपॉन 4, 4 वन जार, 4 सिक्स जार, 16.5 गाइस। 16.5 मिनट के बाद बराबर वो क्लोज हुआ। क्वेश्चन ने यही पूछा था ना कब क्लोज हुआ, तो प्रोसेस 18 मिनट तक चली, तो बी तो डेफिनेटली स्टार्ट में था, एंड तक चला, यानी 18 मिनट। तो 18 मिनट में कितना, 3 लीटर, अगर वो 1 मिनट में तो 18 में 54 लीटर, यानी उसका, उसके बाद अगर 120 में से 54 अकेला बी बच रहा है तो ए के लिए कितना बचा, 66। और ए का स्पीड हमें पता है 4 लीटर 1 मिनट में, तो 66 के लिए कितना टाइम लेगा, 66 अपॉन 4, 16.5 मिनट। यानी ए को हमने कब बंद किया, बराबर 16.5 मिनट के बाद। गाइज समझ रहा है कि नहीं, चमका कि नहीं, बहुत इजी। पिछला सेशन देखने वाले को मेरे को गारंटी चमका है, बट जिन्होंने नहीं देखा एक बार शायद देख लेना, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, और चमक रहा है तो फिर तो बल्ले बल्ले। ऐसे सारे क्वेश्चंस हमने किए थे उसमें, लेकिन कंसेप्ट को समझाने के बाद। तो अब देखो यार, दो पाइप है, एक ले रहा है 30 मिनट भरने के लिए, एक ले रहा है 40 मिनट। तो पहले टोटल कैपेसिटी ले लो, जिसको हम टोटल वर्क डन बोलते हैं, 120 लीटर। तो ए का क्या हुआ, ए अगर 120 के लिए 30 मिनट लेता है तो पर मिनट 4 लीटर पर मिनट। बी का क्या हुआ, उसी 120 के लिए 40 मिनट लेता है तो 3 लीटर पर मिनट। दोनों को देखो साथ में शुरू किया गया at, at once, but first pipe को यानी ए को बंद कर दिया, तो दैट प्रोसेस चली 18 तक, यानी बी ने पूरा 18 मिनट काम किया ना। सो 18 इंटू 3 54 तो अकेले बी ने भरा है, है ना, अकेले बी ने। तो भाई 120 में से 54 गया बी का, बचा 66, ये किसका है, ए का। तो ए ने इसको किस स्पीड से भरा, 4 लीटर पर मिनट के हिसाब से। तो 4 लीटर पर मिनट के हिसाब से भरने के लिए 66 लीटर को कितना टाइम लगा होगा, 66 लीटर भरने के लिए 4 लीटर पर मिनट के हिसाब से कितना टाइम लगा होगा, तो ये लग गया 16.5। तो बस कब बोला ए को हमने कब बंद किया पूछ रहा है क्वेश्चन, तो ए को बराबर 16.5 मिनट के बाद बंद कर दिया, क्योंकि 16.5 मिनट तक उसने 66 भर दिए थे, 18 मिनट तक प्रोसेस चली, तो उन 18 मिनट में आ, बी ने 54 भर दिए, और 66 और 54 हमारा 120 कैपेसिटी मैच हो गया। चमका गाइस, बिल्कुल उसी तरह का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे पिछले क्वेश्चन में आपको पाइप को कब बंद किया, पहले वाले पाइप को वो पूछा था और टोटल टाइम दे दिया था। इस बार गाइस टोटल टाइम पूछा है और फर्स्ट पाइप को कब बंद किया बोल दिया है। कम ऑन, ए और बी दोनों फिलिंग पाइप है, ए 20 मिनट बी 25 मिनट। अगेन 20 और 25 का टोटल कैपेसिटी मैं ले लेता हूँ 100, हंड्रेड लीटर कॉमन मल्टीपल। तो ए को कितना टाइम लगेगा? सौ अपॉन बीस, यानी ए भर सकता है सिक्स लीटर पर मिनट। और बी को कितना टाइम लग रहा है? बोल रहा है पच्चीस मिनट, तो सौ अपॉन पच्चीस, बी भर सकता है चार litre per minute. Now both the pipes are open together but at the end of five minute the first is turned off. यानी पहला वाला जो है जिसको हमने ए बोला है, फर्स्ट मतलब ए, वो पाँच मिनट के एट द एंड ऑफ पाँच मिनट, यानी जैसे पाँच मिनट खत्म हुए हमने उसको बंद कर दिया, तो भाई उसने एक मिनट में कितना भरना है? छः लीटर, तो पाँच मिनट में कितना भर दिया होगा? तो ए ने भर दिया होगा पाँच मिनट में सिक्स लीटर इंटू फाइव मिनट के हिसाब से थर्टी लीटर। मन में कर सकते हो आप, हमारी टोटल कैपेसिटी है हंड्रेड, उसमें से थर्टी भर गया, बचा कितना? सेवेंटी। तो ये सेवेंटी कौन भरेगा? बी भरेगा। बी कब से था? स्टार्टिंग से, क्योंकि दोनों को साथ में शुरू किया था। और कब तक रहेगा? आखिरी तक, जब तक ये सत्तर लीटर भर नहीं देता। तो अकेले इस सौ लीटर टोटल कैपेसिटी दोनों ने मिलकर अकेले ए ने कितना किया? तीस लीटर, ठीक है। और ये जो सेवेंटी लीटर है वो कौन करेगा? बी। तो सेवेंटी लीटर अगर बी को भरना है, उसका स्पीड क्या है? फोर लीटर पर मिनट, ठीक है। तो फोर लीटर पर मिनट के हिसाब से वो कितना टाइम लेगा, निकाल लो गाइस, देख लो यहाँ पे। अच्छा यहाँ पे सिक्स लीटर है ना, और पाँच मिनट तक यानी थर्टी, अच्छा यहाँ पे पाँच आएगा, सो सॉरी गाइस, यहाँ पे एक हल्का सा मिस्टेक हुआ है। Hundred upon twenty is five, hundred upon twenty is five. तो यहाँ पे पाँच लीटर पाँच मिनट तक यानी पच्चीस लीटर भर दिए उसने, सब चीज़ें हट जाएगी। ये पच्चीस लीटर हट गए, यहाँ पच्चीस माइनस हो गया, यहाँ सेवेंटी फाइव आएगा, है ना, यहाँ भी सेवेंटी फाइव आएगा। तो कम ऑन गाइस, पाँच लीटर पाँच मिनट तक पच्चीस लीटर, ट्वेंटी फाइव माइनस किए सेवेंटी फाइव लीटर काम कौन करेगा? बी करेगा। अब तो सेवेंटी फाइव चार के स्पीड से कितना टाइम लेगा? एटीन पॉइंट सेवन फाइव मिनट। तो ये प्रोसेस पूरी कितनी चली? एटीन पॉइंट सेवन फाइव। सिंपल है भाई, बहुत सिंपल है। ऐसे ही क्वेश्चन हमने लास्ट टाइम किए थे, तो आप एक बार देख लेना वो सेशन। तो भाई तो बीस मिनट और पच्चीस मिनट इंडिविजुअली लेते हैं, हमने टोटल कैपेसिटी एज्यूम कर ली हंड्रेड लीटर, तो ए का कितना हो गया? Hundred upon twenty five litre per minute, B का hundred upon twenty five four litre per minute. दोनों को साथ में शुरू किया, बट पाँच मिनट जैसे खत्म है फर्स्ट को बंद कर दिया, तो पाँच लीटर पर मिनट पाँच मिनट तक ही चला, यानी उसने कितना काम किया? ए ने पच्चीस लीटर तक का। टोटल कैपेसिटी लेकिन सौ थी, तो में से पच्चीस ए ने कर दिया, यानी बी के हिस्से कितना आया? बचा हुआ सारा सेवेंटी फाइव, और उसका टाइम है फोर लीटर पर मिनट, यानी चार लीटर चार लीटर ऐसे सेवेंटी फाइव लीटर भरने के लिए उसने कितना टाइम ले लिया? Eighteen point seven five, seventy five upon four, मतलब सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की भाई चार लीटर के लिए वो एक मिनट लेता है तो सेवेंटी फाइव लीटर के लिए कितना मिनट लेगा, वही बात है, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो फोर एक्स इज सेवेंटी फाइव, तो फोर डिवाइड ही करेगा ना। एंड गाइज देखो इसको करते हैं, मस्त क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज का, बस लास्ट क्वेश्चन है गाइज, बने रहो। The Babna dam has four inlet, through the first three inlet the dam can be filled in twelve minutes.
देखो चार इनलेट है, चार इनलेट है, ठीक है, थ्रू द फर्स्ट थ्री। अब चार इनलेट हैं, चारों के चारों, ए भी, बी भी, सी भी और डी भी, मतलब आउटलेट कुछ नहीं है। अब वो देखो मैं ए बी सी डी मान लिया लाइन से, और वो आपको बोल रहा है through the first three inlet the dam can be filled in twelve minute, through the second third and fourth inlet dam can be filled in fifteen, मतलब पहले फर्स्ट ए बी सी मिलाकर फर्स्ट थ्री, फिर बाद में सेकंड थर्ड फोर्थ यानी बी सी डी मिलाकर, है ना, सेकंड थर्ड फोर्थ डैम कितने में, पंद्रह मिनट में। And through the first and fourth inlet, first and fourth यानी ए और डी मिलाकर dam can be filled in कितना, ट्वेंटी मिनट। यार गाइस अगेन ऐसा टोटल कैपेसिटी इस सिस्टम का, इस टैंक का, या टोटल वर्क डन एज्यूम करो जो ट्वेल्व, फिफ्टीन और ट्वेंटी का कॉमन मल्टीपल है, कौन, सिक्सटी। तो गाइस टोटल वर्क डन ले लो सिक्सटी लीटर। तो ये साठ लीटर की टंकी भरने के लिए एबीसी कितना टाइम लेते हैं, ट्वेल्व मिनट। तो एबीसी अगर बारह मिनट ले रहे गाइस, यानी एक मिनट में कितना कर रहे हैं, एक मिनट में कितना कर रहे हैं, फाइव लीटर। एक मिनट में कितना कर रहे हैं, अगर साठ लीटर के लिए वो बारह मिनट ले रहे हैं तो एक मिनट में पाँच, five litre. Now second third fourth fifteen minute ले रहे हैं साठ के लिए, साठ के लिए फिफ्टीन, तो एक में कितना हुआ, चार litre. And guys first and fourth बीस मिनट ले रहे हैं, यानी साठ लीटर के लिए बीस मिनट तो थ्री लीटर। मतलब गाइस अगर मैं इन तीनों इक्वेशन को जोड़ूं, ए प्लस बी, इन तीनों इक्वेशन को जोड़ दूं तो A plus A two A, B plus B two B, C plus C, देखो यहाँ पर भी सी दो बार है, two C and D plus D, हर हर एक फैक्टर दो बार है, हर एक फैक्टर। तो अगर एल एच एस को जोड़ा है तो आर एच एस को भी जोड़ दो, फाइव फोर एंड थ्री कितना हुआ, ट्वेल्व। तो गाइस अगर मैं पूरे इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दूं तो A plus B plus C plus D, देखो यहाँ का भी टू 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 कटेगा और इधर भी टू सिक्स डिवाइड हो जाएगा। यानी ए बी सी डी मिलाकर गाइज बात को समझो, मस्त क्वेश्चन है ये। ए बी सी तीनों मिलाकर, बी सी डी तीनों मिलाकर, ए डी दोनों मिलाकर, लेकिन ये आपने क्या निकाल लिया, चारों मिलाकर, ए बी सी डी चारों मिलाकर कितना लीटर भरते हैं, सिक्स लीटर पर मिनट। तो भाई साठ लीटर के लिए कितना, एक मिनट में छः, तो साठ के लिए कितना, टेन मिनट्स। एक मिनट में छः लीटर, तो साठ के लिए कितना, six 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 six, ten minutes, खत्म, six into ten sixty minute, sixty litre भर जाएगा। क्वेश्चन हलवा था भाई, बड़ा था, ठीक है, लेंदी था, लेकिन अगर सही लॉजिक से करो तो बहुत हलवा था। फाउंडेशन बिल्कुल नहीं था, लेकिन इजी था गाइस। अगर आप अपने कंसेप्ट को पकड़ के चलो ना, मैंने आपको देखो डीपीपी सॉल्यूशन का जो वीडियो लिया, लाइव क्लास लिया था, उसमें बताया कि आपको जो डीपीपी के क्वेश्चन वन टू के टफ थे, लेकिन कंसेप्ट के सिवाय हमने और किसी को हाथ नहीं लगाया, नए कंसेप्ट, नई चीज़ों को, उन्हीं कंसेप्ट से सॉल्व किया। बस लैंग्वेज टफ थी, थोड़ा कैलकुलेशन टफ था। तो कम ऑन एक बार वापस देख लो, चार इनलेट है तो उसमें से फर्स्ट थ्री हमने मान लिया एबीसी। अगर वो बारह मिनट लेते, हमने टोटल वर्क डन कितना मान लिया, 60 लीटर का। तो 12 लेते हैं, 12 मिनट 60 लीटर के लिए, तो भाई एक मिनट में कितना litre, 60 upon 12, 5 litre. Again second third fourth, 15 minute लेते हैं 60 के लिए, तो 60 अपॉन 15, 4 litre per minute. And first and fourth ये लेते हैं 20 मिनट 60 लीटर के लिए, तो एक मिनट में कितना, 3 लीटर। और गाइस जब इन तीनों इक्वेशन को मैंने ऐड किया, बराबर ए भी बी भी सी भी और डी भी दो दो बार है, तो two A two B two C D two D, ये 12 दो से डिवाइड कर दिया तो ए बी सी डी हमें कितना मिला, 6। मतलब ये क्या बोल रहा है, 6 लीटर पर मिनट भरते हैं ये चारों मिलाकर, ये 5 litre per minute per minute per minute, 6 litre per minute चारों मिलाकर, तो 60 लीटर के लिए कितना, अगर 6 मिनट 6 लीटर में 6 लीटर के लिए 1 मिनट, तो 60 लीटर के लिए कितना, खत्म, 60 लीटर अपॉन 6 10 मिनट। आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी कर सकते हो, 6 लीटर एक मिनट के लिए तो 60 लीटर कितने के लिए, बात वही बनेगी, 6 6 इज 60, तो 6 डिवाइड होके 10 minute is the answer. Guys चमका, मुझे दो होमवर्क के आंसर चाहिए कमेंट में, होमवर्क 1 होमवर्क 2 मस्त दो। जिन्होंने सेशन 1 नहीं देखा है और इसलिए उनको टफ लग रहा है तो सेशन 1 देखो भाई, देर किस बात की। और सेशन 1 अगर देख लिया तो ये डेफिनेटली टफ तो लगा नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट जो फर्स्ट वैरायटी कराई वो आज की हटके वैरायटी थी। फिर कभी कभार जब वर्कर की आपस में इफिशियंसी दी होती तो उसको कैसे टैकल करते हैं, वेजेस है तो उसको कैसे टैकल करते हैं, और आखिरी में कुछ प्रैक्टिस। ठीक है गाइस, तो कल मिलेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, averages. Till then bye bye, good day, take care, enjoy.